शिया वक बोर्डाची याची का कोर्टाने फेटालेली आहे ये एक आता समोर महत्वाची बात्मी समुरते अयुधा प्रकर्णी आज सर्वोच निकाल लागना ताला है आता या मदे शिया वक बोर्डाची जी मागनी हुती जी आचका होती ती फेटाणना ताली आहे सर्वा सम्मतीने निकाल अधा प्रकर्णाचा लागना रहे असा कोनटाने महतलेला हे शीया वख़ बॉर्डाने जी आचका दिली होती ती आचका अता फेटाणना तालीली आहे आज तची सगत मोठी बात मी समुरेते आयोध्या प्रकर्णी आज सर्वोच निकाल लागना रहे सुप्रीम कोड़ा मदे या निकाराचे सुनावनी ला थोड़ाच व्याज शुर्वा थोड़ा रहे शिया वक बोर्ड या जमिनी चा मालकी वर अपला हका सांगितला होता बाबर यानी मशिद बानली होती यानी तेंचा प्रमुख मीर काभी यानी या मशिदी चा बानका माला सुर्वात केली होती मिर काबी हा शिया होता त्यामुने या जमिनी वर या जागे वर शिया वक बोडाने तैंची मालकी असलाचा सांगीतला होता तैंची मालकी असलाची आची का तैंनी यादर या साथी दाखल केली होती पर दू बाबर हा शुन्नी असलाँने सुन्नीिच या जमिनी वर अहे शुन्नी वक बोडाने शांगितला होता या तरम। कोर्टाने स्पष्ट के लिला है रामजन कुई बने लिए और यहीं नहीं मैं सारे बात को यहां रखना नहीं चाहता हूं हमारे पास सारे सारी सारी बात इस यह वोर्ट की तरफ से कहीं कहीं मंदिर के पच्छ में बाते जा रहे थी लेकिन उसको सुप्रीम कोर्ट ने तिक्छा कर रहा हूं बागी हमारी सारी तैयारी पूरी हमा सस्त हैं जैश्या रहा है त्रयुद्धा प्रकार्णी आसरवच्च निकाल समरेना रहे आने इस ट्यादर में एक महत्वाची बात में समरा लिया है ती मंजे श्रीया वक्ष बोर्डाची अचिका ही सुप्रीम क जिल्हा चा वक्ष आयुकता ने या समन्दी चौकी छीचे आदेश देखेल दिले होते ही मशित बांधुनारा मीर बाकी हा शिया होता त्यामुणे ही मशित शिया समुदाया ची आहे असा दावा मशित चे व्यवस्त अपक महमबाद जाकी या निकेला होता परन्तु जिल् शीक के चौय सुरोजी लिलेला वालात मटलै की ही मशित बांधूरन गेनारा बात्शाह सुन्ने होता त्यामुणे इतला कार्भार पाहनारे इमाम सुद्दा सुन्नी होते त्यामुणे ही मशित सुन्नी यँची Human शिया हाकुठला उरही दावा सांगु शकत नाही असा दाखल करना ताली हुदती परंतु ही आची का आता कोटाने फेटाली आहे त्या मुले आता सुन्नी वक बोर्डाचा अधिकार या जमनीचे मालकीवल असनार का है पाहणा महत्वाचा आहे अधा प्रकर्णी आता थोड़ास वेलामधे निकालाचा सुनावनीला सुरुवात ह देश भराब मधून सर्वांचा स्लक्ष या खटलावर आहे या खटलाचा निकाल काय लागतो आणी या जमनीचे मालकी संदर्भाद काय समुरत है पाहणा सर्वान साथी उच्छुक्तेचा आहे त्यासोबत अस देशाचा सर्वा भागान मदे कडक सुरक्ष वेवस्ता तैनात करना तलीली आहे देशाचा सर्वा भागान मदे काही ठीकानी जमाव बंदी ही लागू करना तली आहे महाराश्ट्र मदे देखिल या पाल्ष्व भूमिवर मुम्बई मदे कडे कोट सुरक्ष वेवस्ता तैनात करना तली आहे 1936 साला पसुन शुरू असलेला श्रीया सुन्निवाद या मदे महत्व पूर्ण निकाल समुराल आहे श्रीया वख बोर्डाची जी याची का हुती ती याता फेटाना तली आहे 1936 सुर्णिवाद याता श्रीया वख बोर्डाची भूमिका ही काय हसनार याकडे ये पाहना महत्वाच जी तैन्ची याची का ही फेटाना तली आहे आने याता स्तुर्णि वख बोर्डाची यावर काय महन्ना है शी याँ वख बोर्ड यापुडे काय निर्णेंग इतला हे देखीन महत्वाचा है यासुबद सर्वसम्मतीने अयोध्यचा निकाल घेनार सर्वसम्मतीने अयोध्या प्रकरणाचा निकाल लावनार असा कोर्डाने पश्टकेलेला है तबल एक्षित 35 वर्षर जुना असलेला हा खटला या खटलाचा निकाल आथ सर्वान समुरेना रहे या खटलाचा निकालाचा सुनावनी साथी सर्नायदीश रंजन गोगोई है सुप्रिम कोर्टा मदे दाखल जालेला है थोड़ास बढ़ामदे या मूठा प्रकर्णा अवर खटलाणा निकाल आध सुनावनीला सुरवात हुना रहे आणी या तली सर्गात महत वाची बात मी समुरेत्या है ते मिंजे शिया वख बोर्डाची या बोर्डाची याची का सुप्रीम कोर्टाने फेटा अलेलिया है एक उड़ सिटी स्पास्तुन शिया आने सुन्नी हा वात सुरू होता शिया आने सुन्नी या धोगान नहीं या जमीनी वर आपली मालग की हक्का सांगितला होता मुगल समराड बाबर याने ही मशिद बानले उती आणि तो सुन्नी समाजाचा होता तर त्याचा मशिद बान्धडारा मीर बाकी हाँ शिया होता त्यामुले शिया धर्मियानी देखिल या जमिनी वर आपला मालकी हक्का सांगितला तर मुगर्स समराट बाबर हा सुन्नी होता त्यामुले या मशिद बार आणि याज़ागे बर शुन्नी यांचाच मालकी हक्का है असा सुन्नी धर्मियान चा शांगिन हुता शिया आणि सुन्नी हाँ वाद देखिल चांगला से याम्ला होता आणि आता यात संदरबाद मोठी बात मी समरते ती महंजे शिया वक बोर्डाची याच्ची का सुप्रिम कोर्टा ने फेटालून लव लिये आता यात संदरबाद मोठी बात मी समरते बाबर चा काड़ा मेरे मशीद निर्मान केली गेली हाँ एक मोठा निवाला कोर्टा ने दिलेला है मोठा कोर्टा स्टेटमेंट समरते निर्मोही आखाडाचा दावा फेटालाना तालेला है आता ची सग्यात मोठी बात मी समरते निर्मोही आखाडाने जो दावा केला होता तो फेटालानात आला है यानि राम ललला कोर्टा ची काईदेशिर मान्याता देनात आलेली आहे बाबर चा काला मदे मशीद निर्माण करनात आली हे आता स्पष्ट सलेला हे कोटाने याला मानने ता दिलेली आहे निर्मोही आखडाचा दावा याठीकानी फेटा आने तालेला हे आताची सग्यात मुठी बात मी समरते संपुर्ण अयोध्धा प्रकरनात ची अपड़ेट सामी तुमचा परंत पोचो आता हो ताने आताची सग्यात मुठी बात मी समरते ते मंजे बाबरी मशीद रिकाम्या जागी बन लेली नाही आससुद्दा सुप्रीम कोटाने सपश्ट केला हे बाबर चा काडा मदे मशीद निर्माण करनात आली हे आता कोटा कडून सिप्धा जालेला हे निर्मोही आखडाने जो दावा केला होता तो दावा आता फेटा आना जालेला हे आताची सग्यात मोठी बत मी महनावी लागेल राम लल्लाची याची का कोटाने खरूली आहे तर बाबरी मशिद ही रिकाय में जागी बनली नाही असा सुद्धा कोटाने स्वष्ट केला हे बाबरी मशिदीचा निर्माण हे बाबर्चा काडा मदे जाला हे सुद्धा कोटाने सांगी चला हे त्या सोबत अच निर्मोही आखाडाचा दावा फेटा आना तालेला हे साड डिसेंबर ला बाबरी मशिद वस्तों पंचुश फर्ष पूर्णा जाली आहे तानी या नंतर अनेक ठीकानी मध्यस्ती देखिल करनाचे प्रतन करना ताले परन्तु हे प्रतन ओयोश स्वीट हर ले तान नंतर आताची सग्यात मूठी बात में समुरते तीम हंजे सु निर्मोही आखडाने केलीला दावा फेटा आनना तालेला है। निर्मोही आखडाचा दावा फेटान तालेला है आने आताची सग्यात मूठी बात में समुरते तीम हंजे राम ललाला कोर्टाची काईदेशिर मान्यता देना तालेली आहे। बाबरी मशीद ही दिकाय में जागी बनली नाही। बाबरी मशीद ही रिकाय में जागी बनली नाही। असा सुप्रीम कोर्टा ने सांगीत लेला है। या सुपताच राम ललाला कोर्टाची काईदेशिर मान्यता देखील देना तालेली आहे। असा सुपताच राम ललाला विराजमान हासरवात प्रमुख हिंदु पक्षा असला होता। प्रभुष्री राम उर्फा ला राम लला विराजमान कोर्टाची काईदेशिर मान्यता देना तालेली आहे। या प्रकर्णामदे या संपुर्णा प्रकर्णामदे हिंदु पक्षने रामलला विराजमानला उर्फ प्रभुश्री राम यानना एक स्वतंत्र पक्षकर्णाचा निरने घेना ताला होता या प्रभुश्री रामारांचे प्रतिनी धी मनुन उच्चनायला चा निवरुतन नायमुर्ती देवकी नंदन याननी दावा कोटा सुमोड ठेवना साथी त्या पहला उपस्तित रहेला त्याचा नंतर अठाश पंचेंशी साली अयोधेचे एक स्थानिक रभुवर्दास जानी बाबरी मशिदी चा बहरील चबूतरा वर एक मंदिर बनोना साथी परवान गी मागीतली हुती मुख्या बाबरी मशिद ही रिकाम्या जागी बन लेली नाही असा सुप्रीम कोटा ने तांचा निर्णयामदे महटलेला है मशिदी साथी मंदिर पाडला है आजू नहीं स्पष्ट करना तालेला नहीं परणतु ही मशिद ही रिकाम्या जागी बन लेली नाही चा ठीकानी आगवदर वास्तुचे पुराव्या है असा देखील सुप्रीम कोटा ने महटला है निर्मोही आखाला चा दावा या ठीका मुठी बात मीं समुरेते मशिदी साथी मंदिर पाडला आलेला आलो की नहीं या संदरबात अजून कुटली ही माहीती समुरा आलेली नहीं परणतु मशिद ही रिका में जागी बान्धन तालेल नहीं असा सुप्रीम कोटा ने महटले निर्मोही आखाडा चा दावा आया ठीकानी फेटारने तला है अविधा प्रकरने सरवात मोठी बात में समुरत है मशिदी साथी मंदिर पाडल की नहीं है अजून स्पष्ट करना तालेला नहीं राम जन्मभूमी बाबरी मशिद वादा मदे राम लला विराजमान असाही एक पक्षव सावा आसास सल्ला पर सिदवक्की रानी भारताचे एटरनी जन्रल लाल नाराण सिन्हा याननी दिला होता या खटल्या मदे राम लला यंचाम मदे प्रभूष्टी रामान ना एक पक्ष मणु नुभा करना ताले तर पक्षकाराण पुडिल अने काईदेशिर अडचने सुट्ती लसा जन्हा यानी हिंदु पक्षाना समझावला मुस्ली पक्षा लौ अफ लिमिटेशन मंजेच मर्यादेचा वापर करून मंदिराचा दाव्या मदे हिंदु पक्षकारांचा विरोध करतील असा देखेल माननात आलो होता सुट्का पासुन चाहा वाद शुरू आहे आनी त्या मधे आता महदवाची अपडेट अपला समुरत्या है निर्मोही आखाडाचा दावा याठी कानी फेटारनात आलेला है आनी मशिद ही रिकाम्याजागी बांधनात आलेली नाही असा देखेल कोर्टाने स्पष्ट केलेला है देश अतला सरवात प्रदिर्ग चाललेले आनी वादग्रस्त खटलावर चा लवकरस निकाल दिर्चालू आहे आनी त्या मधे रामाचा जन्मा धालाचा हिंदुन ची आस्था आहे आनी त्या मुलेच रामललला यांचा वर सुप्रिम कोर्टाने जेकाई भाष केलेला है बाबर्चा काला मधे मशीद निर्मान करनात आली असा कोर्टाने स्पष्ट केला है त्यासुबत अच निर्मोही आखडाचा दावा सुप्रिम कोर्टाने फेटावन लावनात आलेला है रामललाला कोटाची काईदेशिर मान्याता देनात आलेली आहे रामाचा जल्मा झाला अशी हिंदुन्ची आस्ता हे त्या मुले रामललाला काईदेशिर मान्याता देनात आलेली आहे परन्तु मशिदी साथी मंदीर पैडलर हेस पश्ट करनात आलेला नही मशिद ही रिकाम्या जागी बांधनात आलेली नाही ही मशिद बांधनाय साथी खुठला जागेचा वापर करनाताला हे जुन सांगनात आलेली नाही या ठीकाणी अगोदर मंदीर होता की नाही हे सुद्धा आजुन सपष्ट जालेला नाही रामाचा जन्मा झाला असलाचा असलाची हिंदुनची आस्ता आहे त्या मुले रामललाला कोटाने काईदेशिर मान्यता दिलिया हे बाबर्चा काडा मदे ही मशीर निर्मान करना ताली अस देखिल कोटाने स्पष्ट केला हे आताची सगयत मोठी बात में समुरते बाबरी मशीर ही रिकायमा जागी बांधनात आलेली नाही बाबरी मशीर परन्तु ही मशीर बांतान ना मंदिर पाडलाचा ही कुटले ही स्पष्ट करनात आलेला नाही राम लंदाने ग्रंथाचे दाखले दिले आए तेनुसार रामाचा जनम जालेला है अने रामाचा जनम जालेची हिंदूनची आस्था आए हे सुद्धा कोटाने स्पश्टकेला है बाबरचा काड़ा मदे या मस्षिदीची बाधनी करना ताली हुती अयोधे मदल्यार रामकोट मोहल्यातले एका टेक काड़ावर ही मशिद आहे तिधे असलेले शिलाले खाणी सरकारी दस्ताइव जानुसार अयोधे चा बहुचरचित बांधका 1528 ते 1530 चा दर्मान जालो होतो इदे स्वारी करूं अलेला मुगल बाच्च बाबर याच्च आदेशा वरून मीर बाकी याथाच्च मंत्रा ने बांधकाम केल होतो शिमाहिती समुराली त्यामधे बाबरी मशित आणि तिचा निर्मान ये बाबर चा काड़ा मुले जाला आणि बाबर चा नावा वरून ज या मशितीचा नाव बाबरी मशित पडला स्थाने खिंदू आणी मुस्लामन मदे मश्चिदी चा मुद्धा वरून अनेकदा संघर्ष पाहला मिलाला है या संघर्ष मदे आनेकदा बाबर वरून सुधा आनेकदा मुगा सम्राट बाबर वरून देखिल आनेकदा राजुके घडा मुली घडल्या या मधे बाबर चा काणा मधे जमीन या जमीनी वर मश्चिद बांधना ताली असस्पष्ट चलेला है परंतु या मश्चिदी वर इमश्चिद बांधनाचा आगोदर या जागे वर अजुन दुसरा कही वास्तु खुती का हे अजुन समुर देना तालेले नाहिए सुप्रीम कोटा ने या बदल हुटली ही स्पष्टता दिली नाहिए निर्मोही आखडाचा आखडाची याची का याठीकानी फेटारना तालेली आहे 31 जानेवारी अठ्राशे पंचेंशी रोजी निर्मोही आखडाचे महंत रगबर दास याणी दिवाणी ने आलेयामदे पहिला खटला दाखल केला होता या चाउथराची जागाच रामाचा जन्मस्थल असलाचा ताननी भारत सरकार आणी महंत असकर याँचा विरोधात हाँ खटला दाखल केला होता या ठीकांचा संपुर्ण चवथारा हे रामाचा जन्मस्थल अहे आणी तिथे मंदिर बांधुणाची परवानगी द्यावी जनेकरूं पुजारी आणी खुद्ध भगवान राम या दोगान नाही उन पाउस वारा पासुन सद्रक्षन मिलेल असा या याचिके मदे महं आणातालो होतो निर्मोही आखाडाची ही याचिका आता रद्ध करणाताली आहे या याचिका करतने आसा दाबा केला होता कीतो या जमीनीचा मालक असुन त्याचा त्यावर ताबा आहे याचिका करतनना चवथररा वरून खटोनात आलेला नाही त्या मुले या याचिक आपला आक्षेप नोंदवत मतला की मंदिर बादधायला प्रश्वासनाने अनेक वेला परवांगी नाकार लिये। आपला आक्षेप नोंदवत मतला की मंदिर बादधायला परवांगी नाकार लिये। निर्मोही आखडायाचा प्रावव जाला होता। पुशीर झाला आसा सांगना ताला रामलदाने ग्रंथाचे दाखले दिल्या हेत अयोध्धा प्रकरने सर्वोच्च निकालाच समुरत्वे। कोटाचा या सर्वक घडा मोडिंग वर एम नुश्ची नजर आहे। या सोबात रामाच्या जन्मा झालाची हिंदूंची आस्ता आहे। असा देखिल कोटाने स्पष्ट केला हे चौठारा आणि सीता रसोईचा अस्तित्व देखिल कोटाने मान्या केलेला हे। इंग्रजांचा पुर्वी हिंदु चबुतरेची पुजा करत होते असा देखिल कोटानेस पश्ट केलेला है या बाबर्चा काला मधे या मशीदीची निर्मीती जाली परन्तु ही मशीद बांधणा साथी खुठली वास्तु पाडली गेली का हे अजुन कोटानेस पश्ट केलेला नाई परन्तु निर्मुही आखडाचा दावा या ठीकाने फेटा आन्या तालेला है तर राम लललाला कोटाची काईदेशीर मान्याता देना तालेला है रामाचा जन्मल जाला ही हिंदुन ची भावना है तो धार्मिक आस्तेचा विश्ट आहे त्या मुले राम लललाला कोटाची काईदेशीर मान्याता देना तालेला है बाबरी मशिद ही रिक्काई में जागी बंदली नाही असा देखिल कोटानेस पश्ट केलेला है बाबरी याचा काडा मदे या मशिदीची बान्धनी करणा ताली हुती बाबर किम्वा मीर बाकी ने ही जमीन कशित आब्यात घितली किम्वा या मशिदीचा बांध काम हुणया पुर्वी तिथे काय होतो याची कोणती ही नोन सापडत नै तर मुगल नवा बाणी नंतर ग्रिटिश सरकार्च राज्य अस्तान ना वक मंड़ा द्वारे या मशिदीचा देखबाली साथी ठरावीक रकम देखिल पुरवली जाईची परन्तु बाबरने मशिद बाणने आगोदर या ठीकानी खुठला वास्तुच अस्तित्व होता ये आजू नहीं समोर आलेला नाही इंग्रजांच्या पुर्वी हिंदू चबूतराची पुजा करत होते याज ठीकानी हिंदू आणी मुस्लीम सुधा येथे नमाज पठन कराचे आणी त्या वेडी या दोखान मदे वाद जाला आणी त्या मुणे या मदे एक भींत बाणना ताली एउदेचा बहु चर्जीत या मशिदी सबांकाम 15-28-15-30 दर्मान झालाएचा समस्ता ही थे स्वारी करूं अलेला मुगल बाच बाबर याचा आदेशा वरूं मीर बाकी या त्या मंत्रा ने हे बांध काम केलो होता आणी हे बांध काम बाबर याचास राजवाटी मदे जालेला है हे कोटा ने मान्य केलेला है मशिदी साथी मंदिर पाडल कि नाही हे मातर अजुन सपष्ट करनात अलेला नाही राम लल्दाने ग्रंथाचे दाखले ही दिले आहेत रामाचा जन्मा झाला होता अससुद्धा याठी कानी मान्य करनात अलेला हे रामाचा जन्मा झालेला हे रामाचा जन्मा झालेला हे रामाचा जन्मा झालेला हे इंगरजांचा पुर्वी हिंदू चबुद्राची पुजा करो थोते आने त्यास ठीकाणी मुस्लिम देखिल नमास पठन करो थोते परन्तु कालांतराने या दोगान मदे संगर्ष निर्मान चाला आने त्यान अंतर या संपुर्णा वादाला सुर्वात होद गेली या वादावर आज अउधा प्रकर्णी सर्वोच नियाले निकाल देना राहे निकाल अलला सुर्वात जली आहे आने काही महत वाचे निवाडे आता समुर याला सुर्वात जली आहे एवधा प्रकर्णी आता निर्मुही आखाड़ाने दाखल के लेली याची का फेटारनात अलेली आहे। तर आमाचा जन्म जहलेची ही हिंदुनची आस्ता आहे। त्यामुले राम लललाला काईदेशीर मान्यता देनाता लेली आहे। अठ्राशे 56 पुर्वी ही हिंदु आत पुजा करत होते। अश्य महत्वाची बातमिस अमुरत्य आहे। सुप्रीम कोटा ने हा निकाल देलेला हे। अविधा ही राम जन्म भूमी आहे या वर वाद नही। रामाचा जन्म या ठीकानी जहलेला हे। अश्य आचीका राम ललाने कोटा मदे दिली होती। या ठीकानी प्रकटले होते राम लला यांचा जन्म अयोध्य मदे जहला होता। तो महत्य महत्य कोटा मदे मैंने केलिला हे। 1826 पुर्वी सुधा हन्दु आत मदे पुजा करत होते। अयोध्या ही राम जन्म भूमी आहे आवर कुटला ही वाद नाही असा कोटाने सपष्ट केलेला है ता सुबत निर्मोही आखाडाची याची का मात्र फेटा आली आहे इंग्रजाननी विभाजना साथी रेलिंग बनावला होतो असा सुद्धा सुप्रीम कोटाने मटलेला है अनेक ब्रिटिश इतिहासकारानी या बदल महत्वाची बाहिती ही लिउन ठेवली आहे नवाबाची सत्ता काला मदे 1855 साली अनेक मुसल्मान बाबरी मशिदी जवल आले अन तिथून प्रतिश्रेचा हनुमान गडेवर मंद्रयाचा ताबा मिलोन सटी तिरनी कूच केली असा ब्रिटिश इतिहासकारानी लिउन ठेवला हे अयोध्याही रामा जल्मु भूमी आहे यावर कुटला ही वाद नाही असा सुप्रिम कोटाने स्पष्ट केला हे दोनी धर्माचे भाविक याज जागेवर पुजा करायचे आणी नमास पडायचे तांचातला संगरशो आणी हाणा मारी टारना साथी तिथे भिंत घालना तलिउती तानंतर चवथारावर आणी मशिदी चा भिंती बाहर चा जमिनी वर हेंदूंचा ताबा वईद असला प्रतिबाद न्यायद शाननी केलो होता याज सर्वांत हिंदू आनी मुसल्मान यांचे प्रार्थनास तलाचे प्रवेश्दवार हे एका चाहे अशा परिस्तिती मदे मंदिर बांधाला दाला तर घंटा आने शंख वाजोले जाती रानी त्या तून दोनी समुदायान कोर्टाने काईदेशिर मान्यता दिलेली आहे रामा चा जन्म यास्ठीकाने झाला जोला होता अयो द्या ही राम जन्म भुमी आहे यावर खुठला ही वाद नाही असकोर्टाने स्प़श्टकेलाा हे पुर्विच्वा काड़ी हिंदू और मुसल्मान, ग्यास ठीकाणी पुजा कराईचे, मुसल्मान या ठीकाणी नमाच पठन कराईचे, कालांतराने तैंच्वा मधे संगर्शो उद्भावला और त्या मुळे ब्रिटिशान कड़ू या ठीकाणी एक भिंत बानना ताली, त्यासो बताच या जमिनीचा त्री भाजन अयोगी असलाचा देखिल सुप्रिम कोर्टाने मटला हे 2010 साली कोर्टाने निकाल दिललला होता त्या मधे या जमिनीचे समसमान वाटप करना ताललो होता निर्मोही आखाडा रामलला अनी सुनिवक बोड या तिगान आही समप्रमाना मदे जमिन देणा ताली होती दोन पुणांका सत्यातर एकर वत असले या जमिनीचे विभाजन करना तालो होता परंतु या जमिनीचे त्री भाजन अयोगी आहे थे सुप्रिम कोर्टाने जमिनीचे त्री भाजन अयोग्या आहे अस सुप्रिम कोर्टाने स्पष्ट के लेला हे 2010 साली जो निकाल देनात आला होता तोस निकालाता पुणा योँशक्तो अशी शक्केता वर्तवना ते थुती परंतु आता है चित्र स्पष्ट सलेला हे या जमिनीचे त्री भाजन योग्या नाही अस सांगणा तालेला हे सुप्रिम कोर्टा कुडू त्या मुले 2010 चा निकालाची पुणारा वृत्ती आता हुशक्त नाही हेक स्पष्ट सलेला हे या निकालाता नेमको कोणाचे बाजुने लागतो याची उच्छुकता आता वाडलेली आहे यारी करास अंदरबाद हिंदू मुस्लिम पक्षकारानी चे दावे सार्खे चाहे असा देखें स्पष्ट करना तलेला हे जमीनी चे त्री भाजन अयोग्या हे सुप्रीम कोटानी या सर्व शक्यता आता ना कारलेला हे 2010 अली जो निकाल देणात आला होता तोच निकाल आता पुनर होनार का याकड़े सर्वांचे लक्ष होता परन्तु हा निकाल आता समुरें अर नाही याल जमीनी चे त्री भाजन होनार नाही दिरमुही आकडाचा सर्वय आची का याठीकाडी फेटा आणडा अलिला है राम लल्लाला मातर कयो तेश्य मान्यत देनाथ आलिल्ली आहे एउध्या ही राम जन्म भूमिया है यावर खुटला ही वाद नाई रामाचा जन्मा हां एउध्या मदे जला होता आस अ कोटा कोडुन पष्ट करणा तलेला है शिया बक पुरणाची ACC कहा ओ ठीकाणी नाकरणाथ अलेले आहे या मशिटीचा बांकाम बाबर चा राजवटी में जाला बाबर हाँ सुन्नी होता तर या मशिदीचा बांकाम करनारा मंत्री मीर बाकी हाँ शिया होता त्यां मुले शिया पंथियाननी सुधा या जमिनी वर मालकी हक्ता सांगितला होता तर बाबर हा सूननी होता, ताचा खाला मदे या मशुदीचा बांकाम झाला त्या मुणे, सर्व दुष्टिने या जागे वर केवर सूनने पंथियांचा मालकी आहे तांचा जहक का आहे, असा हाँ वाद होता एकुन श्या सूननी वाद सुधा या मदे नंतर समोराला होता, परंतु अखेर आता श्रिया वक बोडाचा सर्व याची का याठी काने फेटारना जालेला हे तानी यावर आता सुनी वक बोडावर आता सुनिवक बोड़ाला अन्यत्र जमीन दैची आसा स्पश्टरले मुसलिमानना अयोध्य मदे परियाई जागा मिलें आताची सगयात मोठी बात में समुरते केंदर सरकारने तीन महिना मदे या साथी योजना बनवावी सुनिवक बोड़ला या ठीकानी वेग्री जमीन देना ती एकणाशे 56 पुर्वी हिंदु आत्मधे पुजा करत होते हे सुप्रिम कोटाने स्पश्टा केलेला आहे अयोध्याही रामजन्मुग में आहे या वरबाद नाही अस सुद्धा स्पश्टा करनाज आलेला हे कोटा कोड़ू आनि या नंतराता सुनिवक बोड याला यानना वेग्री जमीन देना तेनार आहे आताची सग्यात मूठी बात में समुरते हिंदु आनि मुस्लिम पक्षकारांचे दावे सार्खे चाहे अनि याता एक मूठी बात में समुरते जमीनीच त्री भाजन होनार नाही जमीनीच त्री भाजन हे अयोग्य आहे अस सुप्रीम कोटा कोड़ू सांगना तलेला हे त्या मुझे दो नंजार दाहाचा निकाराची पुनरावृत्ती होनार नाही सुन्नी बोड़ाला अन्यत्र जमीन देना गर्जेचा आहे आणि लवकरात लवकर यावर अमल बजावनिक करने अत्यावी मुस्लिमानना अयोध्य मदेय परियाई जागा मिले अस कोटाने स्पष्ट केला हे राम ललला काईदेशिर मान्यता देना तलेली आहे याठी कानी राम जन्म भूमी आहे राम जन्म रामाचा जन्म याठी कानी जाला असा देखिल कोटा कुडून स्पष्ट करना तलेला हे रामाचा जन्म हाँ हिंदोंची धर्मिक भावना हे त्या मुले राम ललाला कोटाची काईदेशीर माननेता देनाता लिया है तर सुन्नी वक बोडला दूसरी कड़े जागा देनाची तरतु देखी लाता सुप्रीम कोटाने लवकरात लवकर करनाची आदेश देनाता लिया है तर सुप्रीम कोटाने लवकर करनाची आदेशीर मानने लिया है आणे तैची तर्दुत करनाचे आदेश लवकरात लवकर करनाचे आवे असा देखील सुप्रिम कोटाने स्पष्ट केलेला है। आणे आदेखील सुप्रिम कोटाने स्पष्ट केलेला है। मुसल्मान ना आत्या परियाई जागा मेरना रहे त्या ठीकाने लवकरात लवकर अमल बजावनी करने आत्यावी असस पश्टो करने तालेला है सुप्रिम कोर्टा करदून अयोध्या प्रकरणामदे कोर्टाचा अईतिहासिक निर्णाई समुर आलेला है वादग्रस्त जागा ही राम नल्लाची असना रहे आणी मुसल्माना ना परियाई जागा देनाचे आदेश सुप्रिम कोर्टाने दिलेले ले आहे ही एकुन वादग्रस्त पाच एकर जागा आता हिंदून ना मेरना रहे इंग्रदानी विभाजना साथी रेनिक बनलो होता अगोदर्चा काला मधे हिंदू आणी मुसलिम या एक हेकास ठीकानी पूजा करायाचे त्याना अंतर मुसलिम देखी या ठीकानी नमाज पठन करायाचे परन्तु यांचा मदला संगर्शो पाहिलास्ता त्यानांतर ब्रिटिश काला मधे या ठीकानी एक भिंत बांधना ताली त्यानांतर हाँ वाद दिवस इन दिवस वाढ़त गेला आणी आता अयोध्या प्रकरणा मधे सर्वात मोठी वाद में समुरते ती मंजे या जागेवर आता राम लल्लाचा अधिकार आहे रामाचा जन्म याठीकानी जाला होता अयोध्या प्रकरणा मधे आता कोर्टाचा आयती हासिक निर्णै समुर आलेला हे वादग्रस्त वास्तुपाणना हे बेकाय देश राहे त्यासो पताच जमिनीचा त्री भाजन अयोग्या आहे असा सुद्धा सुप्रीम कोर्टाने स्पष्ट केला हे मुस्लिमाना एयोध्या मधे परियाई जागा मिना रहे आने केंद्र सरकार ने तीन महिना मधे या संदर्बात योजना बनवा भी असा देखिल सुप्रीम कोर्टाने स्पष्ट केला हे अयोध्या प्रक्रणा मदे अईती हसीक मिरने समुरालेला हे वादगरस्त जागा ही राम लल्ला चे आहे या ठीकाने रामाचा जन्मा जाला होता युजा बनवा भी आणि मुस्लिमाणा लवकर आथ लवकर प्रियाई जागा प्रियाए कोर्णा जाला हे वादक रस्त पाच एकर जागा ही आता हिंदून ची आहे राम लला ने या ठीकानी विजाई मिलाव लेला है राम लला ही जागा राम लला ची आहे या ठीकानी आता जु सरवात मोठी बात में आपन बातों अयध्धा प्रकर्णी मोठा निकाल समुरा लेला है अयध्धा प्रकर्णा मधे कोटा ने टांचा आईती हसिक निकाल दी लेला है सुप्रीम कोट ने सूट नंबर चार और पाटली डिक्री किया है सुप्रीम कोट ने भगवान स्टी राम लला विराजमायन सूट नंबर पाँच दिक्री किया है और डेट्यूरे टेरिया था अधर्म श्रदानी राजकरन यंचा मिश्रना मुणे सूट नंबर चार को पाटली डिक्री किया है और उनको एक आधेश पारित किया है सुप्रेम कोट ने का है कि मुस्लिम पक्षकारों को एक आल्टरनेट लैंड दी जाए जो पांच एकड़की होगी मुस्लिम पक्षकारों को सूट नंबर चार में दी जाएगी मजज़ित बनाने के लिए थे खाटनेखे जैए जो थे जो को सohet te आए वो आधम एधाने के आख़े खाटनेद बीचिए मंश्बर से लिए उनको टैम कि आगे जागे साफ नए लाएन आपते जाख निकाला अजोधिय प्लक्रणी देरे लाए अजोधिय प्लक्रणी जी जरुवी नोटिती रावद अलाचीज आसा सुप्रीम कोर्टान स्पष्ट के लेला है आनि सुनी वक्त बोर्ट डाला थित परियाई जागा देना त्यावी आसा ही सर्वोचे नालेन स्पष्ट के लेले तीन महिनयात केंदर सरकार्न योचे ना आखावी असे ही निर्देश सुप्रीम को उटाना दिलेल आहित केंदर सरकारला तेवा अहिती हासिक निकाल मुँपे घुशके थोड़ी ना देंगे विश्चार मुँपे घुशका देंगे क्या अरे यह का कर रहे हो अरे यह का थाई लुशके वा लोगे इंगे लुशके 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 पारे यहांए कि छोड़ दें कि दिशाग अपी तरह कि तेवा ट्रस्ट सापन करून को मुस्लिमान आयो ध्यत्परियाई जागा देने आती ज्यना रहा है से सुपरिम को उठाना महंट लेला है अरुध्या प्रकरणा था आईतिहासिक निकाल सुप्रीम को इठान दे ले ला है तो वाद अगरस्त जागा जागे वरना वाद सूर होता अन्दर अन्यत्र देने के बात कहीं गई है मैंने पहले भी कहा था कि यह एक ऐसा मामला है जिस मामले में अजुध्या एक्ट 1993 को मानियो सरवुच नियाले इन्वोक कर सकती है आज जैजमेंट में 1993 की जो अजुध्या एक्ट है उसको इन्वोक करते हुए सेंट्रल गॉर्मेंट को सेक्शन 6 & 7 में यह आदेश दिया है कि आप एक स्कीम बनाए उस स्कीम को बना करके जो रामलला को वह जो डिस्पूटेड है 2.77 अकिर उनको दिया जाएगा और मुसल करके उनको दिया जाए मॉस्क बनाने के लिए और एक तरह से यह समाजिक सौहार्थ यह जो कॉमनल हार्मनी को इस्टेबलिश करता है यह एक जो अन्यक्ता में एकता वाली जज्जमेंट है और इसको सारा सवा सौ करोल पब्लिक स्वागत करती है हम सभी बाने सर्वचनाले यह एक इतियासिक फैसला है हिस्टोरिकल फैसला है इस फैसले से अन्यक्ता में एकता का जो एक भीज बोया है अन्यक्ता में इसके लिए मानिये सर्वचनाले का बहुत बहुत धन्यवाद जो डिस्प्यूटेट साइट है वहां श्री रामलाला को दिया गया है और मुस्लिम पक्स के लिए पांच एकर लेंड का आधिकार दिया गया सेंट्रल गौर्मेंट एस्टेट गौर्मेंट को कि अजोध्या के अंदर एक्वायर करके मुस्लिम पक्स को सुनी वर्क बोट को वा लैंड सौफा जाए और उनको वहां बोस किया एसोसियेटेट एक्टिविटी के लिए अधिकार दिया जाए कि अजोध्या प्रक्रानात सुप्रीम गोटान अइतिहासिक निर्णय दिलेला है मुस्लिमान आयोध्यत परियाई जागा देना देना राहे 137 वर्षान पासुन चाहा मूठा खटला वसकार देना प्रत्रुमाद को आई त्प्रेंस करेंग हो शुप्रीम सुप्रीम होज द्वोग मैंप सूट नंबर हुआ सूपरींकों ने सुट नंबर चार और पांच पाट़ी डिक्री किया है कि अर जो दिस्प्यूट एडरिया था वह हिंदु पक्षकारों को दिया गया है सरकार को कहा है कि वहाँ पर एक ट्रस्ट बनाएगा अंडर सेक्षिन सिक्स और सेवेन और आयोद्या एक्विजिशन एक्ट और मैनेजमेंट का सारा विवस्था करेगा सुप्रीम कोड ने मुसल्म मुसलिम पक्ष को सूट नंबर चार को पार्टली डिक्री किया है और उनको सूट नंबर चार में दी जाएगी मजजिद बनाने के लिए जू मालिकाना हक है वो जलो आपटे गट शांगीत लेला एट आयोध्या प्रकाणी सर्वोच न आलयाना हा सर्वोच निकाल दिलेला हे अनेक वर्षान पासुन से हाँ खटला प्रडम्बीत होता अखेर सरवोच चनायलाया तरह सा निकाल लाग लेला है निकाली निगाल लेला है और जबर पास पश्ट जा लेला है अतिहासिक फैसला दिया है और जिसको सब लोगों को सिवकार एकदम करना हो चाहिए और करना पड़ेगा क्योंकि जिस प्रकार से माननी सुप्रिम कोट ने सब को सब की बाते की है और करने के बाद राम लला को बिल्कुल राम लला की पक्ष में निरड़े दिया है ये बिल्क स्री राम जिनों ने त्रेता में आकर के आतंक वाद के लिए असुरों का संगहार किया आज निश्चित रूप से एक बहुत बढ़ी आप माननी सुप्रिम कोट ने निड़े दिया है ये देश की एकता और अखंटा भाई चारा शब के लिए बहुत ही महत्पूर रखता है कि इसका बिल्कुल हम लोग स्वागत करते हैं क्योंकि हम किसी का देखो सबसे बड़ी बात कि आज जीत हार किसी का नहीं हुआ है बलकि आज समस्या का शमधान हुआ है जो आज सदियों से विवाद एक बना हुआ था एक यूद की इस्तिती बनी हुई थी आज उसको पटा राम का मंदीर जो बनेगा उसमें भी हम उनको मुझलिंः पक्षकारों को भी य.......... करेंगे और सब को मंदित करेंगे कि आपये पर मंदिर में भी हिसाले और हम उसमें पूरा और बिल्कुल होना चाहिए और हम उर्था करते हैं जो भी निर्णाया पूरी तरह हम लोग पागत करते होगा जी जी है जी है जी जी जाए जो डिस्प्यूटेट साइट है उसको हिंदूओं को सौंप दिया है और अल्टरनेट साइट पांच एकर का गाल आल इसको पांच एकर पर्याई जागा देनेट साहिद्रें सौंप दिया है का मन्यता देदी है और मान लिया है तो मैं आप से यही आग्रे है कि सब लोग शांती बना करके रखें सदभाव बना करके रखें और जो मुशलमानों को जमीन देने की बात कही गई है वो खोज करके जमीन सरकार उनको दे ताकि ओ भी अपने मच्जित का निर्मान करा सकें ध सब्सक्राइब करें लंबे समय से राम जान भूनी को लेकर कानूनी लडाई भी चल रही थी परियाई जागा देनास अंद्रिने स्वरोच नाया लेना घितलेला है आणी राम ललाचा अस्तित्व सुप्रीम को लडाण मान्य केलेला है कि जागा जी हुतीती राम ललाची चाहे अस सुप्रीम को लडाण अस वश्टकेलेला है आणी तीन महिल्यान मदे इथा ट्रस्ट उभारून मंदिर उभारनाचे दिर्देश किंदर सरकारला देना तारेला है श्वाय पास एकर जागा सुनी बख बोड़ाला देनाचा अईतिहासिक निरने अयोध्या प्रकरणी कोड़ान दिलेला है तेबाई 137 वर्षान पासुन चाहा खटला अने एक वर्षान पासुन हे प्रकरण प्रवंबित होता अखेल सुप्रीम कोड़ान निकाली काड लेला है 2010 साली अलाबाद उच्छी नायलायन जो निकाल दिला होता तीन हिश्यान मदे ही जागा वाटना तालीली होती निर्मोही आखाडा शिवाय रामलला आनी सुनी वकबोड तेबाई हा निर्णय रद्दबातल ठरवत सुप्रीम कोड़ान रामललाच अस्तित्व मान्यकरत तीथ मंदीर उभारनाय से आदेश्य दिलेला है सहा अगश्ट पासुन सरवोच नायलाथ या प्रकरणी सुनावनी सुरू होती जवलपास 24 दिवस ही सुनावनी चाली सत्रा ओक्टोबर ला ही सुनावनी पूर्ण जाली वाद प्रतिवाद जाले आणी 17 नोहेंबर चा आत निकाल येण अपेक्षित होता 17 नोमेंबर ला सर्वोग चिनाला ऐसे सरनाय अधिश रंजन गोगोई निवरुत्त होता है त्या पुर्विहा निकाल अपेक्षित होता तो आज लाग लेला है आणी या प्रकरनी कोल्टान अइतिहासिक निरने दिलेला है तो मंजे राम ललाचा अस्तित्व तैनी मान्य केल आणी तित्व मंदीर ट्रस्ट उभारून मंदीर उभारना से आदेश कोल्टान दिलेला है केंद्र सरकारला शिवाय केंद्र सरकारला मुस्लिवान ना परियाई पास एकर जागा देनाय तैनी या प्रकरनी अधिक माहिती देनाय साथी एम न्यूस चा विशेश प्रतिनी तुर्प्ती मेडम कोर्टाना इतियासी कसा निकाल देलेला है जबल पास निकाल सपश्ट जारेला है काय वईशिष्ट संगता है तिले निकाला जी आते हैचा मदी सग्रात महत्वाचा वईशिष्ट है मन जे कि त्या जमीनीचा तुकड़े जालेले नाई है जवडे पक् तुकड़े जालेले कि दोन पुरुनांकर साथ साथ एकर जवडी जमीन आहे ती राम लल्ला साथी देनयात आलेलिया है एक प्लस पॉइंट आहे तैचा मुले हां निरनया एका पक्ष्टा चा वाजुनी आहे दूसरी महत्वाची गोष्ट मंजे निर्मोही आखाड़े च ट्रस्ट चे काम होतील तुक ट्रस्ट आपन करने आती आईल आणि ते उत्तरप्रदेश सरकार चा अंतरगते ट्रस्ट काम करेल तचा मुले कोंटी ही मंजे तैला एक वईधा स्वरूप देनयात आलेला है निलेश तेवा रामदलाच अस्तित्व कोर्टान मान्य खेलेला है मैडम त्या विशे काय सांगा वरोबर आए करेंड काय आए कि आपन मद्ध्यस्ति जाली नाहीं यह चाता सगल येत कोर्टा ते फायट गेले आणि निलेश कोर्टा नी जे काई ग्राहिय धर लेला है ते मन जे पुरातत्व विभागा चे जे पुरावे उते तैला प्रामुख्या नी ग्राहिय धर लेल क्या स्क्लपचर्स तीते सापड़े, कही शिल्पस आपड़े, आनि जर थी थे पुर्वीक एक था मुस्लिम स्थान आसेल, तर मुस्लिमान मद मुस्लिम कम्यूनिटी मदे मना कि मुस्लीम धर्म पधत्या दक्टा अधिताओं पिंप्धित। प्रति मेला स्थान नहीं है। परंतु हा निकाल अता कोरतान रद्ध धर्वत कि तूरतास्तरी या विशयावर पुरुण विराम लागलेला है असा दुरुष्या है अधा यहा नंतर ची परिस्थिती काय उद्भवनार आहे अपलेला सांकता येणार नाही है पन कोर्टा चा निर्णयाचा प्रत्यक आनी आदर राखला पाहे जे यहा मते दूसरी एक बाजु आशिया है कि जीथा जीथा जगा मधे धार्मिक विवाद जालेले आहे ते जुन्या हस्ता लिखी तन चाही तन नी उल्लेक के लेला है और पुरा तत्व विभागाचे जे काई पुरावे आहे तन ना कोर्टा ना ग्रुहित धर लेला है ते चाहिए कोर्टा चा निर्णयाचा आदर राखन है याता प्रत्यक भारतियाचा पन कर नेशन तुक अब्जर काम और क्वाइट और रिमेंट पीस्फूट जफर हाग जफरी आप जिलानी साब हमरे साथ हैं सर इस वर्डिक्ट पर आपका थर्टीफोर स्वकर हो रहाई है ओके फ़ाद करेंगे ते वायो थे प्रत्यकर निक सुप्रीम कोट आना इतियासिक निर सुप्रीम कोट आना जी पाच एकर परियाई जागा मुस्लिमाना देनाय त्यावी आसा दिने दिलेला है तो कितपत मानने केला जाओ शक्तो सुनी वक बोड़ा कोड़ूं त्यानना है आक्षे भाई का यावर आता तेनचा आक्षे पाहे का आन्खी कुणाचा आक्षे पाहे का हां मुद्दा चूर लेला नहीं चारीज दिवस सुनाओनी जाली त्यावड़ इस प्रत्यक पक्षाला पूर्ण पणे वेड़ देनात आला होता और जहमां एकादम एटर कोर्टा जात तेहमां पुराव कि मां पंथा चारीज दिवस सुनाओनी दर्में डिबेट जालेला है आती शे नाट्य में रिता जालेला है आणी खुप एक्स्रीम लेवल ला मन्जे अगदी भाण्नों होई परें तो आणी कागत पत्रांची फेका-फेकी होई परें तो तो वो डिबेट जालेला है सुप्रीम कोटाना हा निरने दिलेला है आणी त्याचा सन्मान करना ही सगयंचीज जबाबदारी एक खरतर आणी तेच आवाहन पंतवधान करना ही केला गेला या विशी अधिक चर्चा करना सेटी आपला सोबद अम निउस से मुंबाई जे संपादक पंकश दल्वी सराह तत्पूर एक बाइट अपना एकुया सुध्या। प्रतिक्रिया उम्टायला सुरुवाद जाले लिया है सरवान करन सुप्रीम कोर्टाइचा निर्णेया सा सन्मान करावा आशिस प्रतिक्रिया थे अपला सुबद ए-m न्यूज से मुंबई चे संपादप पंकष दर्वी सोरा है या विश्यातिक जर्चा करना साथी पंकर सर सुप्रीम कोर्टाइची और यह लिए निरे दलिला है किसो बगता तुम्हे निर्णेया करेे घर्करिंची बरतिक्रिया अपनाे पहना है जो निर्णे दिया है वो लोकतां तरिक देशोने करना थे सबने उसको स्विकार करना चाहिए और शांती और सभाव वही कायम रखना चाहिए सभी लोग शांती और सभाव कायम रखे ये ही मेरी प्राथवना तब्सक्राट चाहिए और सभाव विशित तो क सभला चाहिए नीधा सभना चाहिए और षो ये सविक दमें तुम्हाल वत कद़ी और स्कूल देखा यांतीहार सकत्क्वाव करना लाकरा सा असेग्त लेन्य मान्य मडला शबरने कर expect and आपकाट हर। एम्नुट से मुंबई जे संपादक पंकट जर्वी सर पंकट सर आपने वोलत होता या अईतिहासिक निकाला विशी तुम्हीं कस बोलत। कस बक्ताया निकाला करें। एक सग्यात महत्वाच्व मंजे हा निर्णा है येताना तेचे सामाजा मदे क्या देशा मदे काय प्रतिसाथ उमडती येचे विशी प्रचंड काल जी क्या एक टेंशन होता है। आत्र एक समादाना ची बाब हशी है कि दोनी पक्षाकडून कि वहाँ दोनी बाजू चा विचारदारे चा लोकान कडना कोर्टा चा निरणायाचा जाए ते आदर राखला जाई कि वहाँ तेचे पड़साथ सद्ध्य तरी कुटे उमटनार नाही है एक सामाजिक स्वास् अशी शक्याता निर्मान जाले है निशितर्स बारतात ले लोकान चा यह बदल त्या मानसिक्ते चा अपन सगयत आदी स्वागत केला बाई है कारण या सुष्यावर्ना बेंड़नों तरेंड़नों साली देश पेटला होता अपनी मुंबई यह खुप मुठी प्रचा तु अति शे नियाय पततली कि वह जाल अपन वड़नों चुक्तो प्रत्तेक निर्णायाला काई जाएचा यह स्वाबाविका है यह जाले अक्षे कि वह कही अश्याचा प्रश्ना चांता निर्मान होत नहीं करण अनेक वरिश जो है तो प्राजम भी विशेर सा निकाल ज़ा है तो निकलागे पहले भी करते थे आज भी करते हैं हमें चाहते हैं ये मसल्ला इंदुस्तान का बहुत अहमता ऑज खत्म हो गया चलिए अब टाइगा तुर्ति मेडम हाजो निकाल आता दिलेला है अंसारी नहीं प्रतिक्रिया दिली कि आमी कोल्टाचा सन्मान करतो जै आचिका करते होते या प्रकरणी तेवा हीची जागा देना तेना रहे सुनी वक्पोर डाला आता पास एकर परियाई ती आयोध्यत दसना रहे कि दुसरी दे तेची ववस्ता के ली जाना रहे। देन्यात येना रहे आसा दिशता है। आपला प्यॉरली व्यापारी धोरन जा है। तेचा अशी संबन्धित होता, तेला चा राजकरणा शी ते संबन्धित होता। आणी दुसरी गोश्टका आहे कि आपले आता जा निर्णे आहे, तेचा मते शिया जवडा काई भाग आहे। तेनी कुठा ही एंग्जाइटी की मा नाराजी व्यक्त केलीली नाई है, आणी सउधी चाजे कल्चर आहे, तेचा थोड़सा वेगला आहे, तेचा मुले सउधी दाउर्याचा आणी येचा कुठा कनेक्ट आहे, आसा आत्ता परेंता तरी दिसुन आलेला नाई है निलेश. कारी है, लेश माहे Morheefी शुरुआ नाई करेंक्य की मुल्बाइ है, जिसले नाई हैं दोड़सार नाचे मुowa लेचा आणी मांसही जात परेंड़ा, नाई कारी है टरा कारी आहें मुल्बाइटी शुरा कारणी ते पर stato क 12, 3 ले अनले मुवैंका पैर्नी या जिन्युमना तो निर्णा येताना स्वाबाविका है सुरक्षे छी कायाजि सामाजीक स्वास्त अप fisherman ची कायाजी अदुछीत प्रकार रोपने ची कायाजी सामाजीक सलोका रही यची काया जी त्यजिक एकमुद्धा आती शे महत्वाचा महाराष्ट्रा मदे सरकार सद्ध्या नहीं है कर जी वह सरकार है असा अस्ताना इतका महत्वाचा निर्ण आला अड़ी तो टैकल करना सथी प्रशासदाना निश्ची तक सांगली तैयरी के लिए असा मडावा लगें आता आपड बदलत्य मानसिक्ते विशे गुलुया त्या अनेक लोकाना त्रास जड़ा विशे है हा विशे है कुथे तरी एका नोट वर्फी संपावा आसा दोनी पक्षा ना वाटता होता है अने ते पक्षा करता निरे जिस्ता है अचा पुर्वी अपन दरका अनेक रिपोर्ट्स लेग्राफ निउच चानल होचे बगितले तर अनेका औत जुड़ा निगालाती चानल होचे है तो मानने ची प्कषा को लिदी। मुम्माई एक महाराष्टत लानेक भाग असको सामाजिक शांतता जी आए निलेशी जी आए ती कायम आए और सग्रत महत्वा चमझे लोकां ची आ भाप्तिती महानसिक्ता पुल्ड पने बदलेली आए आए निलेड़ सामाजे चा दुष्टी नी स्वाहतारी आए आप लेला में पूल्ड पने जी आए या गोश्टी नोटे सासे पाजी एक थियरी आश्या चुशकते की जा पद्दत इने नरेंद्रमोधी तिकड़े गेले साओधी आरेव्या मदून जी आए हज आया है तीकड न मोठ्या प्रमणा मदे जैते पूल्ड पने एक नियंत्रन जाही ए सामाजीक स्वास्त निर्माण वावव याची चर्चा जी आए तीकड़ प्रमुका जी शंबड के जी आए ती धाले सासने शक्याता है तामले एक पूल्ड पने सामाजीक स्वास्त बाएक थियरी आववा चागलर आवव निर्णाय चा स्वागत वाव और यहा विश्या एकड़ा चा संपावा अशिकुड़ दरी प्रायतना जो के रहा तो तैक प्लों ऐसी चाहा काही आउशी भाग असुशक्त वासा माला वाटते है और राजकिया पतलावर्न महाराष्ट्रा चा देशा चा राजकिया पतलावर्न एक अश्वासन अच्या निर्डायान अंतर कायम सवजाज कारना हुआ ड़यॉड्न की शक्ति डें डेंभ Kingdom दोक смог City पीजीरान बेर लाटतों महाराष्ट्रात ली निवड्लुका सो कि वाद स्था खतनी कु Ouais गम्द्रावर्न मंद्य तुमें मंतला त्या प्रमाणए कि सामायान मुधन प्रतिकरिया उम्टत हो थी, आपन M. new माध्यमा तुन भाद पी सामानयान अवी सम्पर्क शाधनयात प्रहत्ना है tehक थक ग Dul नहीं नहीं तुम्हें कि कि हाँ पार क्वचित खटलायं पे कि खटला असावा कि सलग 40 दिवस यह ची सुनावनी केली-गेली केश्वान अन्द भारती खटलायं अंतर हाँ घंडला गेला पाई जे आनी कोटाना सांगीत लगी 17 नोमेंबर ला अपले सरनाय दिश रंजन गोगोई है निवरुत्त होता है त्या पुर्वी निकाल अपिक्षित होता ते वा यह खटला करें तुम्ही नेमका कसे बगता सुनावनी 40 दिवस जाली कारण तेचा मदे एक लिंक असावी हे एक होता आनी सतत जाली यह चा मुख्य कारण काय होता कि हे जो कई आ है जवल पास एकोन इशे एकोन पनना सपसुन हा खटला चालूआ है तहीं कुठा तरी हेला पुरुना विराम लागावा आनी जवरे काई पक्षकारा है तरना फुल फ्लेज तेंच जे काई महनना है ते मानता है आवो जवल फवल फ्लेज तरना या प्रेश क्षकारा हे जाला है कि है तरना प्रेस कांफरेंस फुरू जाले ले या है आणि त्या पुर्वी एड़ोकेट जिला निनी सांगित लेला है कि आमी निकाल पत्राची पूर्ण पने अभ्यास करून है चावर आमची भुमी का मांडू मंजे आता हाप काईदेशीर दुरुष्टा जरी है निकाला चाहाप पूर्ण विराम आसे लिया प्रकरना चाएंग और साथी साथ सामाजिक तानावाना भी इसके प्रड़ाम सरूप मजबूत होगा ऐसा मेरा विश्वास है और मैं जनता से भी एपील करूँगा कि सभी सांत और स्वाहरत बनाये रखने का प्रफन अपनी तरसे करेंगे और इस जज्ज्मेंट को पूरे धैर और पुदार्ता के ताथ सभी को स्वीकार करना चाहिए स्वागत केलो पाईजे स्वीकारला पाईजेह निनने असो मन्टायत केंद्रिय सवरक्षन मंतिर आजना सिंग तुर्थी अपन बोलत होता है कि अधार पूर्ण विराम काईदेशीर दुर्ष्टा पूर्ण विराम जरी लागलेला आसे तरी मुस्लिम पक्षकारान मद है आजू नहीं पूर्ण समाधान व्यक्त केले गेलेल नहीं अधा जाले बात्मी नुसर दिसून यहता है यहाचा दुसरा एक पाईलियो असा है कि उधारनस गहेचा जाला तुम अगाशे साओधी अरब चा उल्लेक केला उधारनस गहेचा आज ही जेरूसलेम कुणाचा हावाद आहेचे मंजे हे निर्णाए पिढ़ान पिढ़ात तशेच रहतात मंजे सामाजिक पातली वर मना कि वाँ धार्मिक तत्वत नेना चा पातली वर पन आज आपन यह चाक्रे सकारातम कच पाहिलो पाहिजे निलेश कि तो प्रश्नगरतर या सटी हो जिलानी अजिए निलाबाद हाई कोट ते लेकर नहां तक और आज कि सुपी कोटे आप अबजू थे वही इस तक में आपको पाहली करेंगे इसके लावा हमारे कि अलाव हमारे साथे मुखरो रहीं मुझदու्दीमि सबूदी उसके जो तो सी चमीत ए망ipp शिष्ट हामी बीव साफ है जो आरे है इसके लाबा हमारे साफ से जो वील्य वीकीम कोड मी वुबूत इसे दिस पोहवाज है अर मोला अमियासाव सिर्सार हैं और मुंद श्रुटराग़ती तौ में काम काना तौ में जाना झालाग़ती मत्रूुन और मुझे सार। जज्ज्मेंट में बहुत सी बाते हैं जो मुल्के, कांस्टूशन, सेकुलिर रजिम और उननी सो क्या नवे गाए बगारा बगारा जो बहुत सी बाते हैं लेकिन जो उसका क्रक्स है उन्होंने ये तो कहा कि सूट नंबर फोर हम पार्टी डिक्री करते हैं लेकिन हमारी जमीन जो सूट नंबर फोर डिकी वो पूरी की पूरी उन्होंने सूट नंबर फाइट के इस प्लेंडिव को देवी ये हंसे हम बहुत जाब दिस्ट्रिस्वाइड हैं क्योंकि आर्टिकर 142 के तहरे दूरों ये इस्तेवाल किया ह है लेकिन हम नहीं समझते कि आर्टिकर 142 का इसकोब यहां तक है कि किसी के विस्ट्रिक ड्राइट को आप दे सकते हैं फिर भी इस पर अभी हम मश्रा करेंगे अपने सींजर लुके दवन साब से भी और दूसरे वकीलों से भी उसके बाद ताह करेंगे कि विजर टु जहां हमें एसे ता कहते हैं कि हम रिष्ट करते हैं उसको और फूरे मुल्क के दवाम से यही अपील करते हैं कि वो फीस और टान्क Ignati कोli मेंचेंनी कि किसी किसम का कोई पोडस्ट या कोई अधिजाज किसी साइश कर निह होना चाहिये ना कोई आसके लिए यह शोचे जाहिए यह कोई भीड़ी किसी की है यह किसी की विक्री है तो that we have aware said and today also we treated it and whatever legal course is possible that we will adopt we are especially dissatisfied with some findings of the honorable supreme court which we are just heard but after going through the judgment ये बेट हो पुल्सक और रिव प्राइब ऐसे बॉस्ट को भी मुझे पॉटिया है यह को ना इकटी बान शकते है न जस्टिश बान सकते हैं न जस्टिश बान सकते हैं पिर भी हम इसके बारे में जो कुछ लीगल रिविती होगी उसके बारे में टाहे करेंगे बात द्याब तो आज तो इतनी ही हम कहना चाहते हैं कि जो अब्रवेशन उसमें आये उसमें बहुत से ऐसे अब्रवेशन थे हैं जो चीज अब्रवेशन थे हैं जो मुल्क के लिए पाइदेमन हो सकते हैं उस तब्रवेशन में इस सेगुलर स्ट्रॉक्चर को कायम रखने में यह जो जेज्ज्मन 25 किजिया तक हमारा पुरे मुल्क लिए बददगार हो सकता है तो हम हर पाइद को नहीं किरसाइद कर गए हैं लेकि कुछ पाइद इसका जहां की फाइनिंग दी गई है खास्तों से जो फाइनिंग इस बात की दी गई है कि मास्जित का कांस्ट्रेक्शन माना गया 1528 अमीर बाकी जब बाकी से कही दिया तो 1528 हो गया जो कुछ में कहना होगा कि जो चीजे आप रिलाई कर रहे हैं ताइफन थेलर का जो ट्रवलेस अकाउंट रिलाई कि आप है और उस ट्रवलेस अकाउंट में अगर यह लिखा है कि यह मस्जित तीन गुंबत वाली बनाईगी तो मस्जित के लिए अब नमाज पॉड़ने का उस वो लिखेगा यह हम इस तक नहीं कर सकते हैं चैवलेस के उसमें अकाउंट में लव फूजा करने उससे लिखाएं तो जिस डाकुमन्ट को आप रिलाई कर रहे हैं कि हिंद कि अगर हमारे परसनलर वोर्ट की एग्जिबुटी एकर तीन गोट के एक जिए ग्यूटी को में तैक कि हमारे रखीलों की तीम और खास्तों से दोशे रहें साफ और सुनियर मुक्ला के मश्विरे से उनके जज्जमेंट पॉजने कर बाद कर यो फाइनल डेसेजन देगे कि रेव्यू फाइल किया जाएगा या नहीं किया जाएगा तो इसलिए आज का फाली अपनी रायब दे सकते हैं इससे लगता है कि हम चाहिए रेव्यू फाइल करें लेकिन अभी अब फाइल लेगी पिशके रखते हैं कि यह जो अब्जर्वेशन साब खहरे हैं कि बहुत आगे जाएंगे ब्रदर्फोट बनाने में और स्वा महुत नहीं कहरा हूं कि वो मुल्क का जो सेकुलर फैबरिक है उसके लिए कुछ अब्जर्वेशन बहुत यूसफुल है जैसे 1971 के एक्ट को उने बहुत पारीफ थी जो इसका हमें अंदेशा था देवन साब ने बहुत स्ट्रोंगी आर्गू किया था कि आपके जज्ज्मेंट से वह कमजोर में पाजाए तो कोड ने चीजिस साब ने जो पोशन सुनाए उसमें उसको स्ट्रेंट किया है तो यह चीजे हैं जो उन्हों यह भी कहा है कि कि किसी एक कमुटी का बिलीफ हमारे देश के एक्वालिटी है यह अब्जर्वेशन जो ह यह यह जाएंगे मुल्क के लिए फाइदेमाद अब्जर्वेशन से हैं तो कुस्तफविल में पूरे मुल्क को हेल्प करेंगे इसकी जज्वेंट में जो आप कह रहे हैं उसमें क्या टेक अवे पॉइंट हैं जो इक मैं सबसे पहला पॉइंट तो मैंने आशो गया ना कि उन्होंने सूट नंबर फॉर को भी लिमिटेशन से बाद निमाना पाद ली डिक्री किया और आउटर कोट याड के बारे में हम 457 के पहले का इविडेस नहीं है जो हमारे ख्याल से जो इविडेस उन्होंने यूज की है वो सब रिफर कर रही मस्जिद को और उस मस्जिद में कोई पूजा पाट के जिकर उसमें नहीं तो अब उसी इविडेस को जो उन्हों रिवाई किया है जुन्दों की आस्था के तलोक से वही एविडेस के मुसल्मानों की मस्जीद रहे है । तो मस्जिद का 2 मोस्जिद किसी और कांकरे नाहीं जकुद उनुन माना है । ऐस ई सुलारे संबर तक नमाज हुई नमां। उनुन माना है किस मस्जिद का उतम्नटिम लून हुए तो फिर जब मस्जिद है तो नमाज जहां तो होगी, 1914 के राकुमंट भी वाने होगी, जब मस्जिद में नमाज हो रही तो उसके दूसरी कमिर्टी को दे दे ना, यह हमारे समझ में इंसाफ नहीं है. एक एक लोगे, आप उदरा एक लोगे. हमारी शरीयत में मताविक, हम मस्जिद को दे नहीं सकते हैं, ना हम उसको गिव्ट कर सकते हैं, ना हम उसको सेल कर सकते हैं, कोट का फैसने में जो होगा माना जाएगा, लेकिन जो बात हमने बाद चेकल तो इसकी कोई रिलिमस नहीं है लेकिन जो बात आप ने पूछी है उन्हों में यह वी कहा है और यह हमारे फिर नहीं जाता है कि अगर्चे लेकिन ट्वेल्फ संचुरी से लेकिन और 1528 तक वहाँ क्या रहा है इसके बारे में कोई विडियस नहीं है तो यह 300 साल का गई पूर्ण में माना है हमारा जो कहना है कि जज्विन में जो हुने प्रणौस किया उसमें कहीं नहीं मिला कि हिंदू का केस यह नहीं था कि 12 संचु कि विडिकरमादित के जमाने का तेम्पिल डिवालिश किया गया है उस पर हमें जज्विन में पूर्शन सुनाए गए है उक नहीं सुनने में नहीं आया है पुरा जज्विन पढ़ने के बाद हम देखें कि क्योंकि वुनियाद उनकी यह है सूर नंबर 5 में प्रें जज्विन पूरा पढ़ने के बाद होगा कि इसमें क्या चीह है जो अपरेंट एरस लगती है मिस हो गई है क्या वजए है यह तो हम अभी नहीं कहता है कि उसके खिलाफ रूर फाइल होगा लेकि हमें लगता ऐसा है जबन साब कभी नहीं क्या ग्जामिन करेंगे लगता है हम एक ताहले है कि उल्गには मैंजित की कौई की मधध नहीं मस्जिद को फरुख नहीं कि आ रखा तो हमारी मिल्केत में बिल्गत आप Dalach Archives कोई चीज देना पाश करोड़ के पाश स्वार तरक पोर कि भी की बाजू नहीं यू सका मतलब है कि हमारे जो जो कंसेट ता उसको संजा ने गिया है हमारा कंसेप्ट यह नहीं था जमीन का, जमीन जो डेडिकेटेड है मस्जिद के लिए, जहां पर यूजर था हमने उसको माना है कि आप, जब उसके उनका यूजर है, उसके ओपर जोराइड बनते हैं आप दे सकते हैं, लेकिन जहां उनका फ़ज़ा नहीं था, माना गया है, कि 1949 में मूर्तिया रखी गई है, जही दे को हर्कोर नहीं माना था, तो यह सब मानने के बाद भी जमीन उनको पूरी दे देना, यह हमारे लिहाद से जस्ट नहीं है, इसी तरह से हम इसको जस्टिस और एक्विटी के कांस्वर नहीं समझ का रहा हैं, आइंदा हम इसके बार के लिए फाइदे मन है, लेकिन हमारा राइट जो चला गया है इस जज्ज्मेंट से, उसके लिए हमें जरूर अभी एपने फर्ट छोलना नहीं है, हमें उम्मीद है कि हम इसके लिए, तो जबर्दाब, कमाम हकाईक गलाईल पेश किये गए, बाबजू दिसके आपको लग कहते हैं, दबाउ वाली बाद जो जज्बरलन नहीं मानते हैं, हमने कभी नहीं कह whereby है किसी फैसले वो हमने कभी नहीं कहा , हमें पूरी रिस्पेक देते हैं, पूरी रिस्पेक हमेशा दिये, आज भी दे रहे जज्बर Workset है जे झूज्ज्मेर से डिसैर्रिक करना यह हमारा कार सेवा के समय होती है, अभी इस पल मुझे भी वही भाव अनुभव होता है। मैं आप सभी को पुरे देश को दुनिया भर में बते। सीख भाईयों बहनों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, आज शिरोमनी बुर्दवाना प्रबंद कमिटी उन्होंने मुझे कौमी सेवा पुरसकार में दिया। ये पुरसकार, ये सम्मान, ये गौराओ, हमारे महान संत परंपरा के तेट, त्याग और तपस्या का प्रसाद है। मैं इस पुरसकार को, इस सम्मान को, गुरु नानर देवजी के चरणों में समर्पित करता हूँ। आज इस पविश्त्र भूमी से, गुरु नानर साथ के चरणों में, गुरु ग्रन साथ के सामने वे, मैं नमर्पा गुरु ये प्रासना करता हूँ। कि मेरे भीतर का अक्तिवा भाव, दिनों दिन बढ़ता रहे, और उनका असिरवार, मुझ पर ऐसे ही बना रहे। साथियों, गुरु नानर देव जी के पांचो पचास से प्रकास उत्सव से पहले, इंटिग्रेटेज चेक पोस्ट, करतापुर साथ को रिड़ो, इसका आरंभ होना, हम सभी के लिए दोहरी खुशी लेकर के आया है। कार्तिक पुरने मां का पर इस बार देव निपावली और जगमग होकर के हमें आशिरवात देगी। भाई योड बहनों, इस कोडेडोर के बनने के बार। प्रभीन जी क्या कहेंगे। वहीं मंदिर भव्य ये साड़े 400 वर्सों का करोडों हिंदों का स्वपन विजय के साथ पुरा होने जा रहा है। मैं सुप्रीम कोड का निड़े का सागत करता हूँ और साड़े 400 वर्सों में बलिदान देने वाले उठाड़ी बंदू असोक सिंगल हिसे 4 राख पुर पे सवा रुप्या देने वाले आठ करोड हिंदों और राम मंदिर के लिए खड़े रहने वाले हिंदों समाज को धन्यवाद करके यह विजय की बधाए संपुरा हिंदों समाज को दे रहा हूँ जी जो सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि पाच एकर जमीन जो है वो सुनी वक बोर्ड को दी जाए उसके बारे में क्या कहेंगे है है हलो है प्रभीन जी आवाज सुना ही दे रहे है प्रभीन जी जो प्रभीन तोकड़े आपले सोथ होते तेनी साहित लए कि न्याय मिला लेला है और अनेक परशन पासुन चीजी मागनी होती ती अखेर आता पूर्ण जारेलिया है तेमाय तेनी सुप्रीम कोर्टा से आभार मान लेला है राम मंदिराचा मार गाता मोक्रा जारेला है जीवन का आधार है हमारे संस्कार हमारे संस्कृति हमारे मुल्य हमारे तुरू दे एजिस एनी क्वेस्टिन यॉर वेलकम तो आस्क सुप्रीम कोट का निर्णे आ चुका है सभाविक तौर से आपके सवाल का जवाब हां में है भारतिय राश्टिय कॉंग्रिस भगवान शिरी राम के मंदिर के निर्मान की पक्षधर है अग्यार प्रश्टिय को वर्ष्व बाद माननी है उच्टम नयाले सर्वोच नयाले नहीं इस पूरे मामले का पटा शेप आज सुप्रीम कोट के के निर्णे से कर दिया मुझे लगता है ये मामला किसी व्यक्ति विशेश समुहू या दल को श्रे देने का है ही नहीं जैसा मैंने कहा सुप्रीम कोट ने आस्था और विश्वास का सम्मान किया है सर्वोच अदालत के आज के फैसले से राममंदर के निर्मान के द्वार तो खुल ही गए जैसा आपने कहा लेकिन इस फैसले से भारतिय जंता पार्टी और अन्य लोगों के सत्ता के भोग के लिए देश की आस्था के साथ राजनिती करने के द्वार भी हमेशा के लिए बंध हो गए क्योंकि राम वचन की मर्यादा के लिए त्याक का प्रतीक हैं सत्ता के भोग का नहीं Can I just take the question and then I will? I was hearing the press conference by them and they have also said that they deeply respect the judgment of the Supreme Court of India. Of course, everybody has a right to their own legal remedies and they can always choose to exercise their remedies. But as far as the Indian National Congress goes, we have said what we have to say by way of a specific resolution and taken your specific question. Any other question? The decision of the Supreme Court in the Ayodhya case cannot be a matter of credit or discredit to any individual, group of people, communities or political parties. Lord Ram I will just come back to you, sir. This is a matter of fact. The Supreme Court has been the same as the Supreme Court, but the Supreme Court has been the same as the Supreme Court? The Supreme Court has been the same as the Supreme Court? 1993 में कॉंग्रेस की सरकार के द्वारा एक्वायर की गई थी अधरी मित्र जो मुझे लगता है कि बड़े स्पश्ट तोर से मैंने भारती राश्ट्री कॉंग्रेस का पक्ष रखा आस्था और विश्वास का सुप्रीम कोट ने सम्मान किया है सुप्रीम कोट के निर्णे का हम सम्मान करते हैं और भारती राश्ट्री कॉंग्रेस भगवान शिरी राम के मंदिर के निर्मान की पक्षतर है भारती राश्ट्री कॉंग्रेस का consistent, unquestioned stance बड़ा clear रहा है कि जो निर्णे अदालत का आए और सुप्रीम कोट फाइनल अदालत है उस निर्णे का सभी पक्ष, सभी समुदाय, सभी दल, सभी व्यक्ति, पूरणते सम्मान करें और उसे मनजूर करें उसमें कोई शक्ष की गुंजाइश है ही नहीं जैसा मैंने कहा अदर्णी मित्र भगवान शिरी राम तो त्याग हैं, करुणा हैं, प्रेम हैं, सदाचार हैं, सदभाव हैं, सरवधरम संभाव हैं व्यक्ति और दल भगवान शिरी राम का इस्तिमाल राजनीती के लिए समय समय पर करते आए हैं पर आज के सुप्रीम कोट के निर्णे ने जो दल या समहू या राजनीतिक पार्टियां भगवान शिरी राम का इस्तिमाल सत्ता के भोग के लिए करना चाहते थे देश की आस्ता से राजनीती करने के लिए उनके द्वार इस निर्णे ने सदैव के लिए बंद कर दिये हैं शुक्रिया करतो आणि आता राम मंदिर्या वर्ना जे राजकारन देश भरा सुर्वत के लिए नेक वर्चत आता बंद होना रहे आशी टिपपनी कॉंग्रेस चा प्रभक्तानी के लेलिया है आणि जो निर्णाई सुप्रीम कोटाने दिलाया त्या प्रकरनी आमी सुप्रीम कोटास आ असीम सरोते सर असीम सर हाजू महत्वाचा निकाल सुप्रीम कोटाने दिलेला है अबलाया प्रक्षकान साथी सुप्या शब्दात या निकालाचा विशलेशन तुमी कसा कराल आपन सगयत पहले बगु शक्तो की साधारंटा साथ दिवस युक्तिवाद चाल लेली सगयत मुटनेम केशेवानन्द भारती जी केस बारती नियायाचा इतियासा मदे प्रसिद्धा है और तयाचा नंतर 24 दिवस युक्तिवाद जालेली दूसरी केस आहे याचा आखंड मिश्वास व श्रद्धा यंचामदे नजाता सवीधना तील धर्मनीरपेख्षता महत्वाजी मानतो जिए असामिह ताम निर्पेख्षता त्या नजाता सबीदान स्वघ्याद्यान जाता ही काईदेशीर व्यक्ति असा एक मुठा निकाला चा भाग एचा मदे नमूत करने आता आलेला है एसा है मंजे पूरा तत्वा विबागाचा चो अहवाल है तेचा वर एक मोठा भरोसा सर्वच्चे नाला नी ठेवलेला है असा आपलेला दिसते बाबरी मजीत रिका में करमीनि वर ती बादा लेली नहीं तर ती कुंटहा तरी एक च्ट्रक्चर वर नां तर बान्द जे क्लेम केलेला होता मुस्लिम पक्षाकारा निये चामदे ते एडवर्स पोजेशन कि अनेक वर्ष्ट हाँ वापर करतो है आणि त्या में आम चाच इथे अधिकर आया सादो ताबा तेनी मागितला होता तो कप्जा काईदेशी रित्यां करनेया सार्खा नाही त्या नंतर त्यानी है याचान संदर बाद पोष्ट करता ना मटलेला है कि काईदाय चा कसोटी वर मालकी हक नक्की करता येतना ही आणि कराय चासेल तर अनेक इतर पूरावे आवश्यक आये तामने इस्वेंट्री राइड जो आए अडवर्स पोजेशन चा सार बतला तो त्यानी अमान्य केलेला है जाननतर हिंदू पक्षक मागनी होती कि बाहर चा भागा मधे जो आउटर स्ट्रक्चर आए तीथे प्रार्थना पूजा आर्चा आमी हिंदू मनुन करत होतो तर तो भाग सुद्दा आमालाच आमचाच मालकी चा है क्यों आमचाच ताब्या ख आमालाच आगेवर होता अस दाखोने चे कोंटे ही दाखोनारे पूरावे नहीत अस सुद्दा सर्वत्चनायला नी स्पष्टा केलेला है अपने भगोशक्तों कि या प्रकर्णा मधे सर्वत्चनायला नी काईर बाबीन ची उता करत अस मिडियेशन सफल हो शकला नाही आणि त्या मोले शिवत्टी युक्ती वादा सटी ही केस गिन्या चाली चार्जिस दिवस अखंड युक्ती वाद चाला या पुल्णा निर्णयाको निवाय चा जो आए तो ऐना लेन जो नीर्णयां करना है तो सुझनी वाद 202 ब्रकर्ण त्रिविस स Paterson प्रार्थना अदाते करू शक्ताथ नमाज पड़ू शक्ताथ हे स्पष्ट के लिला है परन्तु एक महर्वाचा संद्धान कड़े बगनार नहीं त्याज बरोबर मजजीद जी पाढ़ने ताली त्या संदर्भात शुद्धा एचा मधे आमी लक्ष घाणनार नहीं कारण की त्या संदर्भात ले दुसरी केस उत्तर पड़ेश मधे शुरू आ है त्या मधे मजजीद जी धाचा है तो पाढ़न गुनेगारी कुरूत्य बेकाईदेशीर कुरूत्या है का या संदर्भात ला सगला उत्तर पड़ेश चा नहायला है मधे निकाल होईल बन त्या संदर्भात सुद्धा एक महत्वाची टिपणनी सर्वच्चे नहायला है कि मजजीद विध्वन सा तो जा तो काईदाचा विरुद्ध होता सर्वच्चे नहायला जे शब्दा एति में आपलाला सांगतो डिस्ट्रक्ष्ट मॉस्क अगेंस्ट रूल ला असम अटलेला है या चा अर्थ या ओडिन चा वापर आता तीथे जे केस पेंडिंग आये बाबरी मजजीद धाचा विध्वन सा बद्धी तेचा मधे केला जाओ शकतों तेचा तले दोशिन ना सुद्धा शिक्ष्या हो शकते ही एक शक्यता निर्मान जाली लिया है हिंदू पक्षकारान ना ट्रस्ट करने सटी सर्वच्चन आयलान सांगित ला है करण कि आपन पहतों कि बरेजदा मंदीर अस्तात काई मजजीद सुद्धा अस्तात तीथे कुणी ट्रस्ट वगरे रजिस्टर करत नहीं असे च उस्सा है और भावनासी लोका एककत रहे हुं काई तरी करत अस्तात त्याचा मैं त्याला काई दे शिर्था रहात नहीं आणि मोनें ट्रस्ट थापन करूं त्यन्ट संक्रमीन द्याविया असा हिंदूनना आदेश पाज़ें था पाज़ें दिया नीट ने त्रस्थापन केला पाज़े त्यानी बाबरी मस्जित पाढने जाने जानी और आज़ा ते जे राम घाले लाएं ते लिमिटेड करने आता ते को सब्सक्राइब। पुड़ा नुखन परेल तक वाटवाइचे मंतर्म निवड नुखन चाहितरी बांदून दयाचन में आपन डाकवाईचे कि आमिश्टुम्चा धर्मा सटी फार सहवेदंशी लाओथ यह दिन माहिनात आरा खड़ा तयर करा अलेनने मंजचा अर्थ पूर्चा एक वरक्षा मदे या सगडया मंदीराणी सभिल आणि नविंदू परक्षकार घृपिक्शा कराईचे मुसलीम परक्षकार यामना शग्यानना बातुदा तरुल सर्क्कार नी जम्मिन तंचा धाव सब्सक्राइब करते हैं या पारशुपों में महत्माता है एक मुझे ट्राइशी मदें संतूर जमीन कॉंग्रेस पक्षा क्लावजी मदें सर्तार में अल्रेडी अधिगरान केले लिए होती और कव्जेटार गाले होती पक्षा करा एक पक्षा कराना तेनी पाच एकर जागा दिली लिया है तर या वर मुस्लिम पक्षा कराने जी पत्रकात बरश्यत गिरित या वर तेनी असे महंटला कि आमी कोटा चा दिरनायाचा आधर करतो परन्तु आमी समाधानी नाई है आणी पूर्णा निकाला से वाचन करूं या वर काई पुढ़े पावला उसलेश ची हमें ठरू तेन्चा समुर काई आता परिया है तामने एक रिव्यू पिटीशन सा जो भागा सो तिया वर तुम्ही काई विसलेशन करा परन्तु प्रस्टेक्शन जजवेंट वातिला है वर तेनमाद करे गास कोट आए वर अर्केलोजिकल स्वेशन करेक्षा आवाला वर अवाला कमीचिवा फिर्टीन नागे लेला ते तर्थी अटन के लिए अटर्ड़ के लावार योग क्या यातंदर वत्त नीचाही मैं जर्दा आणि ऑपनांस संदर्बद विचर नहीं है तो बच्णतम में बच्णत समुदी और अदी करना रसी सथे दिश में चाला आउदा अवगान देडान समय लेइना है रहते कोश्य नहीं है तो अगना कहीं अधिकारा है सर्मी तोड़ा थोड़ा थामबा हो तो है मुरली मनहर जोशी बोलता है तरीखे से इसकानुपालन करना चाहिए वास्ता में श्री राम की जन्मस्थान के बारे में जो सरकार ये उच्चतम नाहले ने ये फैस्टा दिया है कि ये उनका जन्मस्थान था और ये जमीन हिंदूओं की थी मैं ये समझता हूँ कि श्री राम तो सारे विश्वके हैं वो किवल किसी एक संपरदाय जाती भाशा या भूगोल से बंदे हुए नहीं है और भारत में तो जो जितने भी मुखे मुखे संपरदाय रहे हैं सभी ने श्री राम को एक आधरनिय या पूजनिय व्यक्तित्यू के रूप में माना है वो भारत की एक्ता और भारत की अखंडता इसके प्रतीक भी रहे है तो इसलिए उनके जन्मस्थान को उसी द्रिष्टी से देखा जाना चाहिए और वहाँ अब एक भव्य मंदिर के निर्मान की जो प्रक्रिया है उसके बारे में ध्यान दिया जाना चाहिए और वो भी इस धंग से बने कि जिसके निर्मान में सबका सहयोग और सबका कि सहभागिता प्राप्थ हो सके वो एक राष्ट्री एकता अखंडता का और राष्ट के स्वाभिमान का प्रतीक बनना चाहिए मैं ऐसा समझता हूँ कि इस निर्णे के पश्चात ये विवाद अब यही समाप्त हो जाना चाहिए सबको इसके आगे बढ़ने की जरूरत है जो हो गया है उसको स्विकार करके अब आगे की दिर्फ दिर्ष्टी दी जाए और वो राष्ट के नए निर्मान की नए हिंदुस्तान को अपनी प्राचीन जड़ों के साथ जोडते हुए एक नए हिंदुस्तान की रचना की तरफ हमें आगे बढ़ना चाहिए तभी एह देश विश्व में अपना महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर सकीगा इस फैसले को मैं इसी दुष्टी से देखता हूँ और ये मुझे इस बात की भी बहुत प्रसनता है कि इस आंदोलन में भारती जंता पार्टी के उस समय के अद्धक्ष के रूप में मुझे भी कुछ समर्थन और सहयोग करने का अफसर मिला था दन्यवाद देखता हूँ वो कौन बोल रहा है सवाँ क्या बात हुईती कि अद्धक्ष के अद्धक्ष के लेला है मुरली बन्होर जोशिया नी आने आता हा खटलाई तो सम्चे लाए ते वाथा पुडे जाने अची गरज जाए अशिया पेक्षाद नी वेक्षाद के लेलिया अपले सोब चर्चा करता है एड़ोकेट असीम सरोजय सर तुम्ही कि सुनी वक्ष बोड़ा सब्सक्राइब परियायन विश्य बोलत होता है अचा ऐख भूलत है कि रामी वेक्षाद के लेता इसका सब्सक्राइब अब्सक्राद परियायन व्यवत्था ग्राया परिया मुझी तुमाने के लोग राजमलाला समिंती नावाल की जीकाई फउक्स टका रहे रहे चादना जी लीगल एंटी तुमी नहीं अज़ उसा था था किल अगर दें लिखता है। हो बरोबर है तुमी तेस फ़ष्ट केला आणी मरुनस करता सोपया शब्दा तेसे विश्लेशन होना गर्जेचा है असीम सार आणी विशेज गोष्ट या सर्टी हुती की पहिलांदास मझे रामलला सुदा या खटला मदे पक्षकार हुते तेबा या गोष्टी करते तुमी मत्यूम्नि जार आदास मझे पड़ जा समय सब्सक्राइब डे रामा मदेशन कर दो हुती के दाविक प्र शब्तात कर दो कि दार्म मैं पुर्या भगा शेतके हुती कि व्मिनिश ज्वाधास मुट्वन तेसा करता है सरो बेलो नहीं पन पुड़ अनुस्तर विवाधा दि सब्सक्राइब करें दोट चाहली मुट्य जो माहें देट चाहली चे स्क्रक्चर आटड़ी लाए से रामाशी पुझा आच्चा केली जातुती इस स्ट्रक्चर मुस्रिम सर्सुर्पिस्ट कौनिवाग है कि वाल अचिन सम्मनी जाय असा वाटा सिली आणि से हिंदू सर्सु सब्सक्राइब करें दोटाइब करें दोटाइब के लिए सुप्रीम कोट ने बगार और की हिस्सा बाट किये है हिंदू को हिंदू को दे दी भागवान राम काख जो हिंदू को मिलना चाहिे था वो मिल गया इसके लिए हम पूरे हिंदूस्तान को बदाई देते हैं। अब जो पाच एकर जमीन मुस्लिम पक्षकारों को दिये जाने की बाद सुप्रीम कोट ने कही है उसके बारे में अभी हम थोड़ी देर के बाद जा अपस में वकीरों से विचार कर रहे हैं क्योंकि कोट ने ये मान लिया है कि ये बाबर ने नहीं मीर बाकी ने बनाई थी और मीर बाकी क्योंकि शिया था लहाद ये जमीन से जो दी जा रही है उसमें सुनी पक्षकारों का या सुनी वकपोर्ड का कोई रोल नहीं होना चाहिए क्योंकि मिर्बाकी के हिसाब से इस इस्ट्रेक्शर के बतले में दी जा रही है इस स्लसले में पूरी गुफ्तु को हम शाम तक बता पाएंगे कि हमने लीगल पहलू क्या है लेकिन इस पे जो पाच एकर जमीन है उस पे हम ये समझते हैं कि सुन्यों का कोई हख नहीं होना चाहिए हमारी पेटिशन जो थी वो नाइटी सिक्स के जज्जमेंट के अगेंस थी जाहर सी बात है एक साल के बाद हमने अपील दाखिल की थी और अभी आर्डर आने दीजे किस ग्राउंट के ओपर खारिज हुई है वो सारे सारी चीज़े अब आर्डर देखने के बाद ही जो उस पे लीगल पहलू है वो इक्तियार करेगा शियावाख पूर्ट मैं सुप्रीम कोट के फैसले का स्वाज़त करें बिल्कुल सुप्रीम कोट का बहुत अच्छा फाइसला है जबाता है अप्रतिक्रिया वेक्त होता है सर्वस्तरा तून अयुद्धे प्रकरणी निकाला संदरबाद मुस्लिमान आयो थे पास एकर परियाई जागा दिली जाना रहे और टस्ट स्थापन करून मंदिर बांधनाया से आदेश ही सुप्रीम कोट आना दिले ले आहे असिम सर जो सुनी वक्त बोड़ा कड़े जो ता परिया है तेवेशी आपन चर्चा करत होतो तही प्रोसेस नेमकी कशी असनार है रिवी पेटिशन ते दाखल करू शकता त्यानंतर कुटला-कुटला भंजे क्यूरेडर पेटिशन एक आहे त्यामादे इमर्जेंसी पेट असिम सर आवाज पोस्तो है ये तो अवा था आवाज आवाज शालो है आवाज ये तो है हां आवाज ये तो है आणि तयानि तयानि लेखी अहवाल दिला पएजे कि आमाला असवाटे केचु आवाज मळा येतो है, तुमाल येतो है कावाज? ओ, येतो है अलो हो हो, बोला तुमी, सर हो आवाज येतो है हो, मुढदा पुर्णा करा करने कुप कठी ना है कारण कि senior वक्किल जास्ता senior council त्याननी यह judgment वाचला पाई जे आड़ी त्याननी त्याननी त्या लेखी अभिप्राय दिला पाई जे कि एचा मदे काई सुधारनां ची गरद आये काईदेशीर त्रूटी राहुन गेले ला है तरज क्यूरेटिव पेट प्रोसेस तुम्ही कसा सांगात। जजमेंट जवा सगयानना डिलीवर होते आणि सगयानना मिधते वातना सेटी उपलब्द हसते सुप्रीम कोड चा वेबसाइट वर सुद्धा ते प्रसिद्ध होते त्यानंतर साधारंटा 32 सामधे आपन आववान याची का केली पाईजे क्यूर्योटीव पिटिशन केला प परन्तु अशा अनेक केसेश चा संदर्बाद पाणयात आलेला है कि जवा काईदे शीर्टेचा मुद्धा असतो ते वा उशीर जाला तरी विलमबानी सुद्धा याची का दाखल करून घेतला जाताथ आणि सर्वच्चनाले त्याचा मोठ्या मनानी विचार करताथ कि आ अपले हातुन कुंटी चूख हो नहीं आणि महतवाची काईदे विश्यक सुधार ना कराई जासेल तो अशा वड़ेस विलमब जो हाए तो सुद्धा माफ केला जाताथ आणि अशा केसेश याची का मनुद्धा दाखल करून घेतला जाताथ अच्छा यात आजुनेक महतवाची गोश्टती आशी आए कि जवा खंडपीठ एखा जया ब्रकरणी निकाल देतास तो तो प्रत्यक न्यायमूर्तिम करन सभी धाना से विश्यक अपेक्षी तो तो तसा कई विश्यक जाले लाएका प्रत्यक्षे जज्जमेंट वाचाव लागेल परन्तु मी जो मघशी मुद्दा अपलेला सांगितला कि जो सर्वच्चे नायला है तेंचा अचा लिहलेला है कि बाबरी मस्जीद हाज बीन डिमॉलिस्ट नाव बट दर रांग कमिटेड मस्ट बी लिमिटेड असा तैननी सिर्शी लेखर आपन करावा हिंद अनतरि ती मंदी राष्ट निर्माण गोच्छाश माये तुचरित नायला है तेंड़ शारमाण रृत्याद करनेंग मरेला ह्या तें जो महें करनेंगपनाने Africa once a child to a custom holidays that ? पे भलत जाला है कुर। आइदे शीर्ता आपवा प्राप्तो होते, त्याता हिशोग ठेवा लगतो, आडिट रिपोट दरवर्शी करा लगतो, याची काल जी सर्वोट चनेला नी घेतले आसा दिशते हैं. अपले सोबद नाकपुरुन जेश्टो पत्रकार वोबा देश्मुक सर आहे, देश्मुक सर स्वागत है तुमसे एमन्यूज मदे, अतीशे महतवासा हा निकाल होता, आणि सुप्रीम गोटान तो दिलेला आहे, गिलानेक वर्शान पासुन या विप्रकरनी समाज कारण आनि राजकारन धहुलून निकालेले, कस बक्ता तुम्हे निकाला करें? आनि एकोन विश्य एकोन नववद मदे, राजिव गांधी पंतप्रधान अस्ताना पहल्यांदा ते कुलूपु घण्याता दो, तेयान अंतर एकोन विश्य बैन्नों मदे, मन्दे तीन वर्शा मदे, जे काई घडला आते आपल्या समो रहे आनि ती वास्तु उद्वस्त दाजी त्यान अंतर एका अथिशे तात्पूर्थ्या जवस्ते मदे गेले वीस वर्शे, तीस वर्शे, तीस वर्शे, तीस वर्शे, राम मंदिर अथिशे तात्पूर्थ्या मेक्षिफ मंदिर मंता ही, अशा अवस्ते मदे हो तो, आच्चा निकाला मुले, एका मंदिरा निर्माना चाही मार्गम होकला थाला, दोन समाजा मदील, कंट्या वर अतिशे योग्ये निवाडा सुप्रिम कुर्टा नी दिला, और दुस्रेया बाजुची ही योग्ये ती काजी और दखल सुप्रिम कुर्टा न घेतली, त्या में एकंदरी ता निकाल अतिशे स्वागत अतिशे निकाल आए, असा माजम बहता है पुर्ण उंतावे असा प्रहतन दोनी भाजुनी राहिलाच, परन्तु कुंत्या ही समाजा मदे क्युमा समुहा मदे, काही समाज कंटक अस्तार, ते असा निर्नेयांचा गयर फाइदा ही गेनेची शक्यतान आकारता येत नहीं, अनि दोनी भाजुला लागुए, ये कुं अगार अक्षेव गेने सरका हमुद्धा नहीं है, ते चामुखे, परन्तु विद्यमान शाशान आये, कि माई विद्यमान शाशा खाए, ते पुर्वा पार एक बाजु लाउं धरनार असलेया मुखे, कदा चित, थाम पैने नहीं सांगुशकत, कदा चित, ते हैंना या निर्नेयाचा कही प्रमाना मले राश्किया लाब में उशकते। को लुए राश्किया लाश्किया लुए उशकते। कि या केश चा संदरबाजी सुनावनी सुरुआय तैचा लाइव स्ट्रीमिंग करावा लाइव टेलिकाश करावा एकुण पारदर्शक्ता आडन्या सटी ते महतवाचे ठरलासता परन्तु तसकाई जालेला आपलालासा दिसत नहीं त्यानां तर जात खूब वेगवड़े हस्तक्षे परजा मुझे इंटर्वेंशन अपलिकेशन दाखल करने ताले खूब लोकान नी आपला मंडना काई तरी सांगने ता प्रयत्न केला ही एक अशी केस आये जाचा मदे खूब मोठ्या प्रमानात राजकारण आणी धर्मकार करने ची एक वेगवड़ी जौब दारी कदा ची सर्वत्चे नायला आवर येचा मदे होती असा दिश्ते त्यानी तीस हस्तक्षे परजा वेगवड़े खारिच केले त्यानांतर येचा मदे प्रश्ना आला तो एकोण इश्ये चावरैननों मदे जो इसमाईली फारूकी येचा संदर्वाद एक जज्जमेंट जाला होता आणी तैननी सांगितला होता कि नमाज पढ़ने सेटी मौस्क असला पाईचे काई प्रार्थमी गरज नाई असा तेवाचा निर्णे होता त्या निर्णे आला सुद्धा येचा समाविष्ट करावा तेचा पुनर विच आणी त्या संदर्वाद धर्मा स्वातंतराजे जे हक्क भारतिय सवी दानत ले आहे 22 ते 27 मदे त्याचा सुद्धा विचार सर्वच्च नाला नी करावा याचा युक्ति वाद या केस मदे करने आत आलेला होता या केस मदे सग्रायत पहले एक विवाद अस्पत अश्या सर्वच्च नाला संगीतला कि असा अयोग्य उल्लेक आपण केस दर्में करून आए और तैनी ताकित दिलेली होती हां एक महत्वा चा भाग असा है मला वाडते त्यान अनतर या केस मदे मद्यन्तरी निमने तालेले नियायमूर्त यू यू ललित जे होते त्यानी स्वताल यह चा तुन बाहर काड़ून गेत लेला होता आपले सगया ना महीती मुरून महीती है कि यू यू लली थे अमी शाहन चा सुद्धा अनिक केसे चालवत होते त्यान अंतर नवीन घटना पीड़ेचा मदे वारमवार करनेता लेला है एक जे चीफ जस्टिस ओफ इंडिया दि पेटाड़ून लावलेला होता अक्विजिशन अफ सर्टन एरिया अक्ट अयोध्या एकुनिश्य त्रैन्नो या काईदया चा एक महत्वा चा संदर्भ या काईदया मदे गेना ताला मद्यस्ति चा शक्क्यता ता पास्ने ताला है श्रीछिरी रविश अंकर यांची नेम भावनांची मुद्धे न भकता आमी काईदये शिरस मुद्धे बहु असा संगोन सुधा भावनांची सुधा व्यवस्ता अपन न्याया लेला दूर्दयवानी येचा मते कराव लागेला है असा सुधा आपलायला दिसते बड़ो बड़े पर या मत है अशेक महीती समोर येते है कि इंग्रजान चा भूमी के मुले हिंदु मुस्लिम वादाला सुर्वाद जाली अशेक टिपणी केला गला से समझता है या विश्य आप लगा है मत है मला वाटत नहीं तशिक है टिपणी ये चात आले लिया है उलेख जो आलेला है नयाय आले चा निर्णय मधे तो ब्रिटिशन बदल चा सकारात्म कज उद्देशा है तेनी सांगित लगी इते दोनी धर्माचे लोक जेवाब पुजा अर्चा आणी नमाज पड़त होते याच्च वस्तुस्तिती आणी वास्ताव लक्षात गिवन ब्रिटिशन नी तेवा दोनी धर्माना नाय देना सठी मधे एक लोखंडी रेलिंग उभारनेत आलेला होता आणी तेनी दोनी धर्माचे लोकाना तुमी या बाजुला आणी तुमी या बाजुला आशी प्रार्थना पुजा अर्चा नमाज पड़ा अशा पदती नी व्यवस्ता करूं दिलियोती असा उलेक मात्र या जज्जमेंट मधे आलेला असा दिस्ते आपले सोब देशमुख सरे देश्टो पतरकार देशमुख सर खुब खबरदारी हितली या निकाला संदरबाद पंत्रमादां करना ही आवान केलेगेला की ही कुणाची हार आनी कुणाची जीत नाई है सरवानी शांतेदा पड़ाभी सरसंक चालकान कडना ही आने दुसान पासूं सर्वधर्मयान चा भेटी-गाटी गेतला जात होते है तेवा या सगया भूमी के कड़े तुमसे काई मत है या भूमी के विश्याई ने अच्चा निकाला नंतर तो मोठा समाजाना आपी जा विजय जाला आनी चोटा समाजान अबला परावजाला असा समझना चा कारण नहीं है परन हा मुदा मधे काईदेशीर हक्का चा समुद्धा होता अनी मंदीर पहले होता कि मसित पहले होती यहा तु लाका तुन हा वाद उडे चिगहला त्याला राछ्किया हवा दिली गेली वेगवेगाः गडानी वेगवेगाः भूमी का गेत लिया अच्चा उट्याईदेश्ष्य जाला तो चिगहलेला प्रस्ण कोना ची हार जीत नहीं है हाँ ही न्यायाची जीता है उसा मनायला हर कदमी कॉंग्रेस न सर थोड़ा वाला पुरुईस कॉंग्रेस सर्भे पतरकार परशेता सांगनात आला कि आमी याँ दिनने आचे स्वागत करता होत आनी जा अनेक वर्शान पासुन जो मुद्धा राजकारना था येत होता जै मुद्धा अखेर आता बंद होना रहे तो मुद्ध आली निगा लेला है ते वा खरसा मुद्धा आता संप्लेला है ने राजकारन केला जात होता है तो उगण चाहे तेचा तुन काय काय घडल एस अगर देशा समोर आए अनी ते फक्त एकाच कुन ते विशिष्टे गटाने तेचा राजकारन केला असा ही आपलेला मनता है न सर्वस बाजुन आप अपलेया राजकिया पोड़या शेकुन घेना सा प्रहत्न अयोद्धे अरुन के लेला है ते आता यापुडे हो ने अशी मा आमचा सर्ख्या सुगुद्ध नागरिकान ची अफेक्शन आही ती सर्वस राजकिया पक्षान नी सर्वस सामाजिक गटा सर्वाना शांतता हविया आणि हा प्रक्राण निकाली निखालेले तेमोल आता सर्वान नी इतुं पुले आवर राजकार न होनार नही आशी ता पक्षा सर्वस राजकिया तूंखरतर व्यक्त होते असीम सर एक महदवासा प्रशन यामद्यासा उपस सिल होतो कि 2010 सप्टे आपता है ति फेटा हुन लाओ ले लिये तो निकाल तो उच्चे नायलानी जो निर्णे दिला तो तेंचा पद्धती नी योग्य होता करण कि तो निकाल जो है तेंची तो सपष्ट पड़े असा सांगीत लेला होता कि आमी जमी नीचा वीवादाला संपोधने चा प्रयत्न करतौ आ है जसा अत्तासुद्धा सरवच्चन अलायनी एक विवस्थापनच करने चा प्रयत्न केलेला है कराण कि तसव पाहिलतर राम ही माइथालोजीकल अशा प्रकरची एक व्यक्तिया है आपला धर्म संस्कुरूती आपला सगया ना धार्मिक वड़न लागने सथी अशा कही संकलपना या आवश्य का है आणि त्या मैं अलाबाद उच्चन ऐलाण जो नीरने दिलावता तो जागे संदर भतलावता पन टेचात महत वात मनझे हिंदू पक्षकार आणि मुस्लिम पक्षकार दोनी धर्माच्या पक्षकार आख्शे भेतलावता कि आमाला तो ते जज्चमेन मादने नहीं आणि या पारशो भूमी वर सर्वच्च नायलान जो निर्णे दिलेला है कि मुला थी जमीन होती कोणाची तर मुला थी जर सरकार ची जमीन असेल आणि जस आपलेला माहिते है कि कौनि यहां थी जमीन क्यों दिलेला है माहिते हैं जस अधिलेला थी जमीन होती तो याणि तुम भूता हुट रही ससेल ख्राशो भूल समय तो रही जमीन होती एख कोई तो आणि मुला थी जमीन हूती प्रुदेव, निर्णाइ को स्वागत करता हूं, ये बहुत लंबे समय से जो चला आ रहा था ये संगर्ष, इसका पूर्ण विराम हो गया है, अब देश की जन्ता आगे प्रगती के पत पर चले और साम्प्रदाइक सौहार्द को बनाये रखें। Prudhutetev, चुछुछुछ। क्षिए फिर दिएंगान इस स्थार्ट इनुट अटूंगा पूर्ट झालें इंगान से उड़ को रीज और्याओ टीजिक शीडी कि आंट। कि विल्स वीन अटोब टूप्लेग से विर धिप इन वीटित प्सुर्ट यूडू में थे से अटूगगान। फिपली और वोटसाइश काई जिए सब्सक्ता साय्टा झाल पर चाल है। को एंदा विए तेंपल और मॉस्क पोर्ट इंद ख्रिव और चिन्ज जान में जिन फॉवर्ट वोड विजू तो एंदियो चुन में जानागी है। करई लुटेः लुटेद पाइन अप्राम।र्ट्ट जा बार अप्राश कैसे लुट कि अगाद नह सब्क्राश कांन अर।ड वाले। जैसर फ्टेस्ट्स कें सटेस्टाने, यस जारूब सहुआरा है किसा बार क्यों प्राद से करें में, मत्रा हुआन। प्राद से अरली जज़ने का जालूज़ाव कर तो बढ़ देक होगा है? तर गीचिकुर्ट थासोर था हमस्तार क्या आँएाओ तर नाया थैंगा पुर्णात कि यदिन प्रिक्राइड इस में। इंगा तेजिलागे लुकिनि दियूद अजिए खज़ पर बेलिग टार्फ इंसितिविति गड़िटेंत यदिन प्रिक्राण इस वीजिट आपको लगता है सुप्रीम कोड का ये फैसला जो पक्षकारों ने आपके सामने उनके कंसंस रखे थे, हर एक कंसंस को इस फैसले में एड्रेस किया गया है आपको लगता है कि जो एड्रेस किया है सुप्रीम कोड ने वो सेटिस्टा कि इस बागे हम ज़्यादा नहीं बोल पाएंगे अभी मगर ये इतना ये कहूँगा जरूर कि ये सब के लिए सही है और सब इसको स्वागत जरूर करेंगा सुप्रीम कोड ने भी कहा है कि जो आपकी पैनल थी आपका भी जो लाइन था वो बिलकुल इसी तरीके था उनने सरा है भी इस तरह से आप लोगूने बात्चीत आगे बढ़ाई थी जो क्या से लाइन तरह से आप लेजे तरह से रहे हैं तरह से तरह से एपकार व ये कहा है कि आपको मिलता गूर्देव कि आप उनको मनाने की बार उशश करेंगा थी ये इस बार में हम भी कुछ ने कह सकते में अगर एक पार में कहूंगा हजारों लोग हमारे देश में इस मुद्दे से जुड़े हुए हैं और कई लोगों का सपना था यहां वहां पर हम आयोध्या में एक प्रामदिर बने और इस बेंगे जो सपने हैं हजारों लोगों का और उन सब का इसमें योगदान रहा है और उन सब को भी सहराना करनी पड़ेगी आ बड़े शांती से सोहाद पूर तरीके से लोग आगे बढ़ें दोनों समुदाय के बीच में बहुत अच्छी बांडिंग है ये बद्यस्ता के बीच में हमको भी महसूस हुआ लोगों के लोगों को चाहिए कि जो कहरें करें करें करना तारेली होती आप रकरनी आणि दन्यात माध्यमान सोल प्रतिक्राय दिताना सुप्रीम कोल्टाचा सन्मान सर्वानी राखावास आवाहन के लेला है तेवा अनेक वेक्तिंग करना तो प्रतिक्रिया वेक्ते केली जाते आपले सोबत नाकपूर उनाहे जेश्टो पत्रकार गोपा देश्मुक सर अतिशे महत्वाचा हे प्रकरन भारताचा इतिहास आत साथारन तहा विद्यमान जे शासक वर्गा आहे हा या प्रकरना मदे अनेक वर्षया पसुन एका बाजुन उबार आहलेला है भाविश्यामधे याचे ज़र काई राज्किय पढ़सा दुमत्ती तर ते विद्यमान शाषन करतेयांचा काही ब्रामाना मदे काहुईना फाइदयाचे ठारना राचाए ते उगर पने दिश्टो आनि विरोधकान आत्या थोड़ा फार फटका बसू शक्तो नाही अपेक कि कोणी इसरे गहनेाचा प्रहतना खुरू नाही त्यवा आते श्रेया चा राज्यकारन यावरू सुरू होना रहां कि या सर्व स्वु निरल इकोलटालाचा आए कि अ च्रेय गव पर निया ज़ने चाह मुद्दा नहीं आइए बरोबड़ श्रेय गवने सटी सरकार नजर निरने दिला आसता तोर याचा सरेय सरकार्चा पद्राद ताकता आला हसता निरने सुप्रिम कोर्ण नावा चा सर्वोच्य नयाय पध्धती मतलिया सर्वोच्य पि टकला पाईजे आनि सर्वानी तयाचा हाद दिक स्वागत करून श्रेय गवने चाह लड़ाई कड़े नव बक्ता क्युमा श्रेय साथी यापुडे संगर्श होनार नाही याची काल जी घ्योन सवाशे कोटी जनतेला जी शांतता पेच्छी दाहे ती शांततीची अन्तता राखने सर्वानी हाद बार लावला पाईजे आनि हाँ सर्वस्वी निरने सर्वोच नायला ऐसा है तया मोने कोण ही श्रेय गवने चाह परेतन करून ऐसा अपना मटला